हेलो फ्रेंड्स, welcome. दोस्तों, ये जो आपको वीडियो सीरीज़ मिलने जा रही है वो history से रिलेटेड आपके ancient history के पूरे वीडियो सीरीज़ को मैंने बहुत पहले रिकॉर्ड कर दिया था और वो आपको मैं पहले की वीडियोस को आपको मैं देने वाला हूँ। ये वीडियोस दोस्तों स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूँ कि ये थोड़ा सा क्वालिटी, वीडियो की क्वालिटी जो कहा जाएगा वो हो सकता है हल्का सा आपको डाउन मिले, और साथ ही साथ ये वीडियो लॉकडाउन के समय का है। तो लॉकडाउन के टाइम में आप जानते ही थे सबके बाल वगैरह बढ़े थे, तो मेरे भी बाल वगैरह थोड़े बढ़े हुए हैं, तो उस पर आप बिल्कुल ध्यान मत दीजिएगा, ठीक है। और कंटेंट वाइज ये वीडियो बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है। आपको कंटेंट बहुत सारे मिलेंगे और इतना मैं दावा करता हूँ कि आप इस पूरे वीडियो सेशन को देखने के बाद कोई भी बुक अगर आप उठाएंगे, कोई भी बुक, इवन आप लूसेंट या फिर मनोहर पांडे, कोई भी बुक अगर आप उठाते हैं और उसको पढ़ने की कोशिश करते हैं तो आपको लगेगा कि हाँ भाई, हमने जो पढ़ा है या फिर हमने जो सीखा है वो वास्तव में एक, मतलब आपको सारी चीज़ें, किसी बुक को आप पढ़ते हैं तो आपके बुक के लैंग्वेज आपको समझ में आएंगे, इतना मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। और साथ ही साथ अगर अच्छे से देखते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा डेटा मिलेगा और बहुत ज़्यादा याद करने के लिए, बहुत ज़्यादा सीखने के लिए चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। तो आशा करते हैं कि आप इसको एंजॉय करेंगे। चलिए, धन्यवाद।
Hello and welcome to you all. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस online study channel success maker में। आज से हम शुरुआत करने जा रहे हैं history को पढ़ने का, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम जो है आपके जो इंडस वैली सिविलाइजेशन या फिर आप जो पढ़ते हैं सिंधु घाटी सभ्यता, उसके पहले के कुछ घटनाक्रमों को देखेंगे, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चंस वहाँ से ही बनते हैं। और जिनका भी बीएड या फिर टीटी वगैरह का एग्जाम है वो तो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, ठीक है। आ, बात करते हैं history या फिर इतिहास की। तो इतिहास होता क्या है, हालांकि ये थोड़ी सी बोरिंग टॉपिक है फ्रेंड्स, बट आप बने रहिए इसमें, क्योंकि जो है अगर आप इसको देखेंगे नहीं, ठीक है, बोरिंग को थोड़ा सा हम इजी बना के पढ़ेंगे, क्योंकि अगर ऐसा नहीं करेंगे तो अगर हम छोड़ देते हैं तो क्वेश्चन आ गया तो फंस जाएंगे हम, ठीक है। तो चलिए आइए शुरुआत करते हैं, ठीक है। history या फिर इतिहास हम कहते हैं किसको, सबसे पहले शुरू से हम देखेंगे। इतिहास अगर बात करें, इति और हास दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है। इति का मतलब होता है दोस्तों ऐसा ही, ठीक है, ऐसा ही या फिर इसी प्रकार, ठीक है, ऐसा ही हम लिख देते हैं। और हास का मतलब होता है हुआ था, ठीक है। मतलब कुल मिला के बात करें कि history का मतलब होता है ऐसा ही हुआ था, ठीक है। मतलब history में हम पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं अगर इसकी बात करें तो कुछ प्राचीन घटनाक्रम जिस जो पहले हो चुके हैं उसके बारे में हम जिस सब्जेक्ट में पढ़ते हैं वही सब्जेक्ट हमारा कहलाता है history, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे अक्सर पूछा जाता है कि history या फिर इतिहास के पिता या फिर फादर ऑफ history हम कहते हैं किसको हैं, तो आप ध्यान रखिएगा फादर ऑफ history हम कहते हैं हेरोडोटस को। किसको? हेरोडोटस को, ठीक है, हेरोडोटस को हम कहते हैं फादर ऑफ history, ठीक है। अब बात करें दोस्तों कि हम history को पढ़ते क्यों हैं, इतिहास को पढ़ते क्यों हैं, क्या ज़रूरी है। तो अगर आप किसी भी चीज़ को अपने ऊपर अगर आप लेकर के सोचें, हालांकि ये जनरल सा क्वेश्चन है, कोई भी बच्चा इसका जो है उत्तर दे देगा, ठीक है, बट कभी कभार ये क्वेश्चन पूछ देता है और फंसा करके ऑप्शन दे देता है। तो इतिहास को हम पढ़ते केवल और केवल इसलिए हैं ताकि हम जो है उससे कुछ शिक्षा ले सकें।
अगर मान लीजिए प्राचीन काल में कुछ गलतियाँ किसी द्वारा, किसी राजा द्वारा कर दी गई हैं तो उससे हम शिक्षा ले सकें, वो गलती हम ना रिपीट करें। मान लीजिए अगर किसी वार, कोई दो कंट्रीज़ के बीच में वार हो रहा है और वैसा ही वार कभी पहले भी हो रखा है और उसमें कोई गलती कर दिया है कोई पर्टिकुलर राजा, ठीक है, या फिर अगर उस वार को जीत गया है तो कौन सी रणनीति, कौन सा पद्धति, या फिर मतलब कहा जा सकता है कि क्या वो स्ट्रेटजी, कौन सी स्ट्रेटजी फॉलो करके वो जीता है, कौन सी उसकी रणनीति थी, ठीक है, उसके बारे में हम जान सकें, पढ़ सकें, इसीलिए हम पढ़ते हैं history, ठीक है। तो कुल मिला के history हम केवल और केवल शिक्षा लेने के लिए पढ़ते हैं, ठीक है। तो इतिहास पढ़ा जाता है शिक्षा लेने के लिए। आइए चलिए अब बात करते हैं इतिहास के अंग या फिर इतिहास कितने प्रकार के होते हैं। तो कुल मिलाकर दोस्तों इतिहास जो काल है उसको हम तीन भाग में कट रहे हैं, ठीक है। तीन भाग में इसका कैटेगराइजेशन किया जाता है और वो तीन भाग है क्या, सबसे पहला है दोस्तों प्री history, दूसरा है प्रोटो history और तीसरा है हिस्टोरियन history, ठीक है। प्री, प्रोटो और हिस्टोरियन। अगर इसको हिंदी में कहा जाए तो प्री को हम कहते हैं प्राग इतिहास, प्रोटो को कहते हैं आद्य इतिहास और हिस्टोरियन को कहते हैं ऐतिहासिक इतिहास, ठीक है। इसको भी लिखते चलते हैं, इसको हम कहते हैं प्राग इतिहास, इसको हम कहते हैं आद्य इतिहास, ठीक है, और इसको हम कहते हैं ऐतिहासिक इतिहास, ठीक है, ऐतिहासिक इतिहास, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बात करते हैं क्या होता है प्री history, प्रोटो history क्या होता है और हिस्टोरियन history क्या होता है। तो दोस्तों कुछ ऐसे काल हैं या फिर पहले बहुत प्राचीन काल की अगर बात करें तो ऐसे काल हैं जिसमें हमें कोई रिटर्न डॉक्यूमेंट प्राप्त नहीं हुए हैं, कोई लिखावट जो है हमको प्राप्त नहीं हुई है। तो उस काल का जिसमें कि जो है हमको कोई रिटर्न डॉक्यूमेंट नहीं प्राप्त हुए हैं, केवल और केवल कुछ बिलोंगिंग्स आप कह सकते हैं, कुछ सिक्के प्राप्त हो गए या फिर कुछ बर्तन प्राप्त हो गए, ठीक है, मुकुट वगैरह वगैरह, कुछ रत्न या फिर कोई हीरे जेवरात, कुछ भी ऐसे कुछ प्राप्त हो गए, ठीक है। और उसके बारे में अगर हम पढ़ते हैं तो उस इतिहास का जो स्टडी होता है वो आता है आपके प्री history या फिर हाँ प्री history की या फिर प्राग इतिहास के अंदर, ठीक है। तो हम लिख देते हैं यहाँ पे no written documents are found, ठीक है, नो रिटर्न डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, नो रिटर्न डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। और दोस्तों अगर बात करें प्रोटो history का, तो प्रोटो history में क्या है कि आपको रिटर्न डॉक्यूमेंट्स तो मिले हैं बट उनको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन बहुत ही अच्छा एग्जांपल है आपके प्रोटो history टाइम का। इसमें हमें बहुत सारे रिटर्न डॉक्यूमेंट्स मिले हैं बट उसकी जो लिपि है उसको आज तक हम पढ़ ही नहीं पाए हैं, ठीक है, कि वो क्या है। अच्छा, अभी तक पढ़ नहीं पाए हैं तब इतना ज़्यादा हम जो है जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन को पढ़ते हैं, ठीक है। अगर आप अगर अच्छे लेवल पर तैयारी करना चाहें तो history पढ़ने के लिए केवल और केवल आपको इंडस वैली सिविलाइजेशन को पढ़ने के लिए जो है 10 से 12 घंटे की क्लास आपकी हम जो है ले सकते हैं, ठीक है। 10 से 12 घंटे ना भी कहें, कम से कम मिनिमम मान लीजिए 5 से 6 घंटे तो आपको ज़रूरी होगा, ठीक है। बट अगर हम कह रहे हैं कि जो है 5 से 6 घंटे है और रिटर्न डॉक्यूमेंट्स कुछ नहीं मिला है, जिस दिन रिटर्न डॉक्यूमेंट्स अगर हम उसको पढ़ लिए, ठीक है, जो हम नहीं पढ़ पाए हैं उसको जब हम पढ़ना शुरू कर देंगे तब वो कितने देर का हो जाएगा वो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो इसमें क्या है कि रिटर्न डॉक्यूमेंट्स मिले तो हैं बट उनको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, ठीक है, मतलब आप इसको आप देख सकते हैं, ठीक है। और आखिरी में होता है हिस्टोरियन history, इसमें रिटर्न डॉक्यूमेंट्स भी मिले हैं, इसको पढ़ा भी जा सका है और सब कुछ इसके बिलोंगिंग्स भी मिले हैं, इमारतें वगैरह सब कुछ मिली हैं, ठीक है। तो इसका जैसे आप मान सकते हैं कि जो भी जैसे मुग़ल सल्तनत आप पढ़ते हैं, मुग़लों का काल या फिर जो भी आपका गांधी जी का समय, ये सब सारे जो history होते हैं वो सब हिस्टोरियन history के अंडर में आते हैं। प्रोटो history हम पढ़ते हैं आपके इंडस वैली सिविलाइजेशन वगैरह। और इंडस वैली सिविलाइजेशन से पहले की भी जब हम काल को देखेंगे तो वो हमारा जो है प्री history में आता है, ठीक है। अब दोस्तों हम शुरू करते हैं और टाइमलाइन के अनुसार से देखते हैं कि कौन सा काल प्री history होगा, कौन सा होगा प्रोटो history और कौन सा होगा हिस्टोरियन history, ठीक है। तो सबसे पहले हम ब्लैक बोर्ड को रफ कर देते हैं, फिर आपको हम बताते हैं। तो दोस्तों आइए चलिए अब हम बात करते हैं कि कौन से टाइमलाइन के ऊपर हम बात करते हैं कि किस काल को हम कहेंगे प्री history में या फिर किस इसको हम कहेंगे प्रोटो history में और कौन सा हिस्टोरियन history में आएगा, उसको हम टाइमलाइन के हिसाब से देखना शुरू करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले जो टाइमलाइन के हिसाब से देखा जाए तो सबसे पहले जो है हम तीन उसमें कैरेक्टराइज करते हैं। सबसे पहला जो काल होता है वो होता है आपका टेन थाउजेंड बी से पहले का। अच्छा, ये जो बी सी और ए डी होता है, कई लोग को ये चीज़ नहीं समझ में आता है कि बी सी और ए डी क्या है, तो आइए जान लेते हैं। जैसे कि कई लोग का अलग अलग मानना है, कई कैलेंडर में अलग अलग होता है। ये इंग्लिश कैलेंडर है और इंग्लिश कैलेंडर के अनुसार से हम बीसी और एडी के कॉन्सेप्ट को हम फॉलो करते हैं, ठीक है। अब बीसी और एडी क्या होता है, देखिए, जैसे मान लीजिए एक ईयर होगा जो जीरो होगा। अब ये जीरो कहाँ से लिया गया है, तो जो जीसस क्राइस्ट थे उनके बर्थ से लिया गया है, ठीक है। जिस दिन मतलब जिस साल में जो है जीसस क्राइस्ट पैदा हुए उसके पहले के साल को हम बीसी कहते हैं और उसके बाद के साल को हम एडी कहते हैं। अच्छा, कई लोग ये कहते हैं कि जब जीसस क्राइस्ट मर गए उसके बाद के काल को हम एडी कहते हैं, यानी कि इसको आफ्टर डेथ भी कहते हैं कई लोग, ठीक है। बट वो बिल्कुल भी गलत है, क्योंकि अगर हम मान लीजिए इनके मरने के बाद को हम एडी कह दें और इनके पैदा होने से पहले के काल को बीसी कह दें, तो जितने दिन ये जिंदा रहे थे उस काल को हम क्या कहेंगे? क्या उतने दिन तक जो है आपका जो समय था वो थम गया था? नहीं, ऐसा नहीं हुआ था, ठीक है। तो इनके पैदा होने के जस्ट बाद के काल को हम एडी कहते हैं और इनके पैदा होने के पहले के काल को हम कहते हैं बीसी। अब ये ये जो है अक्सर क्या होता है कि बीसी आप देखे होंगे कि उल्टा होता है, ठीक है, इसलिए लोगों को कन्फ्यूजन होता है, ठीक है। ये पीछे चलता है। जैसे मान लीजिए अगर हम कहें कि माइनस टेन मतलब टेन थाउजेंड बी सी, तो इसका मतलब हुआ माइनस टेन थाउजेंड, ठीक है। अभी क्या चल रहा है आपका दो हज़ार बीस चल रहा है, ठीक है, दो हज़ार बीस चल रहा है और इससे दस हज़ार बी सी मतलब दस हज़ार बी सी मतलब जीरो से दस हज़ार साल पहले और ये इधर दो हज़ार साल, ठीक है, दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस साल इधर और दस हज़ार साल पहले, तो दस हज़ार प्लस दो हज़ार मतलब बारह हज़ार बीस साल पहले की बात बताई जा रही है अगर हम दस हज़ार बी सी कहते हैं तो, ठीक है। ऐसे ही अगर मान लीजिए हम चार हज़ार बी सी कहते हैं तो चार हज़ार जीरो से पहले और दो हज़ार इधर, मतलब छः हज़ार, लगभग छः हज़ार सालों पहले पहले की बात हम कर रहे हैं, ठीक है। तो आशा करते हैं ये बात आपको समझ में आई होगी, ठीक है, कि बी सी और ए डी के कॉन्सेप्ट होते क्या हैं, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों कि दस हज़ार बीसी के पहले के टाइम पीरियड को हम कहते हैं पैलियोलिथिक, या फिर पैलियोलिथिक आपका दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, पैलियो और लिथिक। पैलियो मतलब होता है दोस्तों ओल्ड और लिथिक मतलब होता है स्टोन, ठीक है। तो old old stone age civilization या फिर आप ओल्ड स्टोन एज को हम कहते हैं पैलियोलिथिक, ठीक है, ठीक है। तो पैलियोलिथिक आपका दो वर्ड से मिलकर के बना हुआ है, पैलियो मतलब ओल्ड, ठीक है, और लिथिक मतलब आपका होता है, ठीक है, लिथिक्स मतलब होता है आपका स्टोन, ठीक है। तो आप ओल्ड स्टोन एज को आप कहते हैं पैलियोलिथिक, ठीक है। अगर हिंदी में कहें तो पूर्व पाषाण काल हम इसको कहते हैं, ठीक है। अब पूर्व पाषाण काल कहते क्यों हैं, तो दोस्तों जैसे मान लीजिए कि अगर हम शुरुआत करना चाहें कि आखिर में जो ह्यूमन का ओरिजिनेशन है, ह्यूमन का ओरिजिन या फिर ओरिजिन ऑफ ह्यूमन कहाँ से होना शुरू हुआ, ठीक है। तो अलग अलग लोगों की अलग अलग बिलीव है। जैसे अगर आप हिंदू टेक्स्ट को फॉलो करते हैं तो आप जानते होंगे कि मनु और शतरूपा, उनको कहा जाता है कि सबसे पहले जो क्रिएचर बनाए गए, या फिर क्रिएचर नहीं, आप कह सकते हैं कि सबसे पहले जो नर और मादा यानी कि जो मेल और फीमेल बनाए गए, तो सबसे पहले मेल थे हमारे हिसाब से कौन, मनु, और सबसे पहले जो मतलब फीमेल थी वो थी शतरूपा, ठीक है। बट अगर वहीं हम जो है, चूँकि हम इंग्लिश को फॉलो कर रहे हैं तो इंग्लिश को फॉलो करने के लिए हमको क्रिश्चियन धर्म का जो मान्यता है उसके ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। तो वो कहते हैं कि एडम और ईव जो थे वो सबसे पहले हमारे मेल और फीमेल थे। एडम जो सबसे पहले मेल थे और ईव जो थी वो सबसे पहली फीमेल थी, ठीक है। और इन्हीं के संतान जो है हम सारे लोग हैं, ठीक है। चलिए उसके मान्यता से हमको हमको नहीं मतलब है कौन किसकी क्या मान्यता है, बट हमें पढ़ लेना है कि बस जो हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वही चीज़ हमको पढ़ लेना है, ठीक है। अच्छा, ये एडम और ईव की बात करें कि एडम और ईव कहाँ के थे या फिर कहाँ पे ये जन्मे थे, तो इनका भी माना गया है कि अफ्रीका जो कंट्री है, अफ्रीकन कंट्री में ये कहीं पैदा हुए रहे होंगे। और अफ्रीकन में भी अगर बात किया जाए कि अफ्रीकन कंट्री में कहाँ, तो या तो ये साउथ अफ्रीका में हुए होंगे या फिर ये युगांडा साइड में हुए होंगे, ठीक है। अब क्यों जो है हम कह रहे हैं कि साउथ अफ्रीका क्यों युगांडा, कहीं लिखा हुआ डॉक्यूमेंट तो है नहीं, ठीक है, बट कैसे कह दिया गया कि साउथ अफ्रीका में या फिर युगांडा में, तो साउथ अफ्रीका में इसलिए कहा गया क्योंकि जो सबसे प्राचीन कंकाल या फिर जो सबसे आ, कहा जा सके जो सबसे ओल्डेस्ट ह्यूमन स्केलेटन अभी तक जो फाउंड हुआ है या अभी तक जो मिला है वो कहाँ पे मिला है, आपके साउथ अफ्रीका में मिला है। ओल्डेस्ट आप कह सकते हैं ओल्डेस्ट ह्यूमन स्केलेटन अभी तक का, ठीक है, टिल डेट अभी तक का कहाँ पे मिला है, साउथ अफ्रीका में मिला है। वहीं अगर हम बात करें युगांडा हम क्यों कह रहे हैं, तो इसके पीछे भी एक फैक्ट है, ठीक है। आप जानते होंगे 1981 में दोस्तों जो सबसे पहला एच आई वी एड्स का जो पेशेंट मिला था, ठीक है, एच आई वी एड्स का जो पेशेंट सबसे पहले 1981 में मिला था, ठीक है, वो मिला था आपके यू एस ए कैलिफोर्निया में। कहाँ पे मिला था? यू एस ए कैलिफोर्निया में, ध्यान रखिएगा, ठीक है। सबसे पहले 1981 में मिला था एच आई वी एड्स का पेशेंट, कहाँ पे? यू एस ए कैलिफोर्निया में, ठीक है। और जब इस इंसान पर जब हम एक टेस्ट किया हम लोगों ने, जिसको जिस टेस्ट का नाम हम कहते हैं ब्लैक वेस्टर्न नामक टेस्ट था एक, ठीक है, उस टेस्ट को जब हमने इस, इस इंसान के ऊपर परफॉर्म किया तो हम धीरे धीरे यू एस ए से पहुँच गए कहाँ, अफ्रीका में। मतलब कि इसके दादा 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 या फिर ये कहा जाए इसके पिताजी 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 के पिताजी, कहीं ना कहीं इसका जो जीन्स था वो अफ्रीकन जीन्स था। मतलब हमने माना कि जो है अफ्रीकन कंट्री में जो है सबसे पहले एच आई वी एड्स की शुरू, मतलब शुरुआत हुई थी। अच्छा, एच आई वी एड्स होता क्या है, जो मतलब आप समझ सकते हैं, ठीक है, जो सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान, ठीक है, सेक्सुअल इंटरकोर्स के कारण जो बीमारियां होती हैं उसको हम कहते हैं एच आई वी एड्स, ठीक है। अब चूंकि जो है इसका जो ओरिजिन माना गया वो अफ्रीका माना गया, इसीलिए मान लिया गया कि हो ना हो ये जो एडम और ईव थे ये कहीं ना कहीं अफ्रीका कंट्री में भी युगांडा के थे, ठीक है। अब बात करें दोस्तों कि अच्छा इसके पहले क्या जो है ह्यूमन का वो अस्तित्व नहीं था, इसके पहले क्या ह्यूमन का अस्तित्व नहीं था? तो जी बिल्कुल था, और उस समय माना जाता था कि इसके पहले जो ह्यूमन हुआ करते थे उनके अंदर सेल्फ रिप्रोडक्शन की क्षमता थी, ठीक है, उनके अंदर सेल्फ रिप्रोडक्शन की क्षमता थी, ठीक है। ये सेल्फ रिप्रोडक्शन दोस्तों एक आप कह सकते हैं कि ये एक बायोलॉजिकल टर्म है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। जैसे कुछ पेड़ होते हैं उनको जो है रिप्रोडक्शन करने के लिए, उनको अपने पॉपुलेशन या फिर अपनी तादाद बढ़ाने के लिए नर या फिर मादा की ज़रूरत नहीं होती है, वो अकेले ही सक्षम होते हैं रिप्रोडक्शन करने के लिए। तो ऐसे रिप्रोडक्शन को हम कहते हैं सेल्फ रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो माना गया कि एडम और ईव के पहले अगर ह्यूमन रहा होगा तो उनके अंदर जो है सेल्फ रिप्रोडक्शन की क्षमता रही होगी, ठीक है, और इनको पहला मेल और फीमेल माना गया, ठीक है। अच्छा, अब धीरे धीरे जब कालांतर बीता, ठीक है, और धीरे धीरे उनके संतानें हुई, तो हम आ गए पैलियोलिथिक में। इसके बाद जो हमको पढ़ना है वो पैलियोलिथिक एज ही पढ़ना है, ठीक है। पैलियोलिथिक एज में दोस्तों क्या हुआ करता था, अगर हम किसी भी चीज़ को समझना चाहें तो ह्यूमन की जो बेसिक नीड है वो क्या है, तीन चीज़ें हैं, रोटी, कपड़ा और मकान, ठीक है, या फिर कहा जाए फूड, क्लॉथ और शेल्टर, ठीक है। इसी के बेसिस पे हम जो है किसी भी history को पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमारा तीन क्वेश्चन बनता है कि भाई ये फूड क्या खाते खाया करते थे, ठीक है, कौन से कपड़े पहनते थे, ठीक है, और शेल्टर कैसे रहते थे। तो दोस्तों हम बता दें आपको कि क्लोथ्स के बारे में तो कोई डेफिनेट जानकारी नहीं है, हो सकता है ये पत्ते उत्ते लपेट करके जो आप देखते हो मूवी में, ठीक है, हो सकता है कि वहीं से कॉन्सेप्ट लिया गया हो, ठीक है। तो क्लोथ के बारे में कोई जानकारी नहीं है। शेल्टर बात किया जाए तो केव्स वगैरह में रहते थे, ठीक। अच्छा, अब बात करते हैं फूड की। तो मेनली हमको फूड के बारे में जानना है, ठीक है। फूड में हुआ क्या करता था दोस्तों, इनके पास बड़े बड़े जो है स्टोन्स हुआ करते थे, जिस स्टोन से ये जो है जंगली जानवरों को मारते थे, ठीक है, और उन्हें खा जाते थे। अभी तक जो है पैलियोलिथिक एज में जो है वो फायर का जो आविष्कार है या फिर इन्वेंशन ऑफ फायर है वो अभी तक जो है नहीं हुआ था, ठीक है। इसीलिए माना यह जाता है कि ये लोग कच्चा खाना ही खाते थे, ठीक है, कच्चे खाने को ही ये प्रेफर करते थे, ठीक है। अच्छा, चूँकि जो है स्टोन बहुत बड़ा था, ठीक है, और जंगली जानवर उस समय खूंखार हुआ करते थे, अलग-अलग टाइप के जानवर हुआ करते थे, इसीलिए जो है ये लोग जब भी हंटिंग करते थे, ठीक है, इनका जो फूड का जो बेसिक कहा जा सकता है, इनके जो फूड मिलते थे वो ज़्यादातर हंटिंग से मिलते थे, और ये हंटिंग जो करते थे वो हमेशा जो है ग्रुप्स में किया करते थे, ठीक है। ये जो है हंटिंग जब भी करेंगे तो ये ग्रुप्स में किया करते थे, ठीक है, चार पाँच लोगों का ग्रुप होगा, वो जा करके हंटिंग करेंगे, किसी जानवर को मारेंगे और उसको खा जाएंगे, ठीक है। तो इस काल को हम जो है कहते हैं जो है ओल्ड स्टोन एज। क्यों ओल्ड स्टोन एज कहते हैं? क्योंकि यहाँ पे बड़े बड़े स्टोन्स का यूज़ किया गया था, इसीलिए इसको हम ओल्ड स्टोन एज या फिर पूर्व पाषाण काल कहते हैं, ठीक है। आशा करते हैं इतनी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, ठीक है। अच्छा, इसका कोई रिटर्न डॉक्यूमेंट्स नहीं है जिसके आधार पर हम ये कह सकें कि भाई हाँ नहीं ऐसा ही हुआ ही था, ठीक है, मतलब ऐसा ही हुआ था कि ये स्टोन से मारते होंगे खाते होंगे, ऐसा कोई रिटर्न डॉक्यूमेंट्स नहीं है। इसीलिए ये हमारा जो है वो आ जाएगा किसमें, आपका प्री history है ये, ठीक है, प्री history में आ जाएगा। अब अगर बात करते हैं दोस्तों कि प्रोटो history में या फिर प्री history में इसी के आगे के टर्म्स की बात करते हैं, तो पैलियोलिथिक के बाद आपका जो आता है वो होता है मेसोलिथिक पीरियड, ठीक है, मेसोलिथिक पीरियड। मेसोलिथिक में क्या हुआ था दोस्तों, मेसो मतलब मेसो को आप दूसरे भाषा में अगर कहा जाए, मेसोलिथिक पीरियड को आप माइक्रोलिथिक पीरियड भी हम लोग कहते हैं, ठीक है। माइक्रोलिथिक मतलब माइक्रो मतलब होता है छोटा और लिथिक मतलब होता है स्टोन, ठीक है। अब क्या हुआ दोस्तों कि धीरे धीरे लोगों ने क्या किया कि जो पहले बड़े स्टोन से आप ये हंटिंग किया करते थे, उन स्टोन्स को क्या किए, ये छोटा कर लिए, ठीक है। जो पहले बड़े बड़े स्टोन हुआ करते थे उन स्टोन्स को जो है क्या किए, छोटा कर लिए, तोड़ लिए। और अब जब छोटा स्टोन होगा ठीक है। तो अब जब छोटा स्टोन होगा तो किसी भी चीज़ को मारने में आसानी होगी, जैसे ही हम आ, किसी भी चीज़ को देखेंगे, फेंकेंगे और वो मर जाएगा, ठीक है। तो मेसोलिथिक पीरियड में स्टोन की जो साइज़ थी वो धीरे धीरे छोटी हो गई, ठीक है। और एक और काम कर लिया इन लोगों ने कि डिस्कवरी कर लिया बो एंड एरो का, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछता है कि बो एंड एरो की जो डिस्कवरी थी या फिर तीर बाण की जो डिस्कवरी थी वो किस पीरियड में हुई थी। तो आप ध्यान रखिएगा मेसोलिथिक पीरियड में जो है आपके तीर और बाण की डिस्कवरी हुई थी, ठीक है। मेसोलिथिक पीरियड में आपके तीर और बाण या फिर बो एंड एरो की जो डिस्कवरी हुई थी। अब जब बो एंड एरो की डिस्कवरी हो गई तो क्या था, किसी भी चीज़ को देखेंगे उसको मार देंगे, और इसी के साथ साथ केवल और केवल हम जंगलों में नहीं हंटिंग करेंगे, हम एक और काम करेंगे जिसको हम कहते हैं मछली पकड़ना या फिर फिशिंग, ठीक है। मछली को भी देखेंगे तो हम डायरेक्ट जो है इस बाण से मार देंगे और मछली को भी हम फूड बना लेंगे। तो अब इनके जो फूड का स्रोत हो गया या फिर फूड का जो सोर्स हो गया वो दो हो गया, एक हो गया हंटिंग और दूसरा हो गया फिशिंग। ये हंटिंग पे क्या करते थे और फिशिंग पे किया करते थे, और दोनों जो है तरीके से क्या करते थे, मारते थे और जो है जानवरों को मारते थे और खा जाते थे, ठीक है। अच्छा, धीरे धीरे जब ये मरने और मारने का क्रम बढ़ा तो क्या कहा जाए कि जो ह्यूमन बींग्स थे उनके अंदर भी भाईचारे की पद्धति स्टार्ट हो गई, ठीक है, और एक दूसरे से प्यार बढ़ने लगा, ठीक है। तो क्या हुआ कि जो डेड बॉडीज़ थी ना, उस डेड बॉडीज़ को जैसे लोग जब मर जाएंगे उसको अब ये लोग जो है क्या करेंगे, धीरे धीरे दफनाना शुरू कर दिए, ठीक है। अच्छे मतलब अच्छे उनके रिचुअल्स के साथ या फिर अच्छे खासे मतलब कहा जाए कि जो उनके मान्यताएं थी, मान्यताओं के अनुसार से धीरे धीरे जो है डेड बॉडीज़ का क्रीमेशन करना या फिर उसको दफनाना शुरू कर दिए, ठीक है। तो क्रीमेशन ऑफ डेड बॉडीज़ भी जो है ये मेसोलिथिक पीरियड से ही शुरू हुआ था, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्रीमेशन ऑफ डेड बॉडीज़ भी यहाँ से शुरू हुआ था, आप इसको ध्यान रख लीजिएगा। हालांकि यहाँ से क्वेश्चन आपके इतने ज़्यादा पूछते नहीं हैं, बट अगर आप जो है किसी भी बढ़िया लेवल के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो बहुत ज़रूरी है आपको जान लेना, ठीक है। अच्छा, ये मेसोलिथिक का टाइम पीरियड क्या था, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि दस हज़ार से लेकर के दस हज़ार बीसी से लेकर के छः हज़ार बीसी तक ये टाइम पीरियड था आपके मेसोलिथिक का। इसके पहले पैलियोलिथिक की बात थी तो दस हज़ार बीसी से पहले जितने भी लाख करोड़ साल, जितने भी साल पहले की बात किया जाएगा वो सारे एज आते हैं आपके पैलियोलिथिक में। इसके बाद के दस हज़ार से छः हज़ार के बीच में जो लगभग ये चार हज़ार साल का जो फासला था वो हम मानते हैं मेसोलिथिक। और इस मेसोलिथिक के बाद छः हज़ार से लेकर के और चार हज़ार बीसी तक आएगा वो होगा नियोलिथिक, ठीक है। नियोलिथिक हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि नियोलिथिक पीरियड में आग की डिस्कवरी हुई थी, साथ ही साथ आपके व्हील्स की डिस्कवरी हुई थी। व्हील्स यानी कि जो चक्र होता है या फिर जो आप कह सकते हैं जो पहिया होता है, पहिए की डिस्कवरी, ठीक है। अक्सर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि पहिए की डिस्कवरी या फिर चक्र या फिर पहिए की जो है आविष्कार किस टाइम पीरियड में हुआ था, तो आप ध्यान रखिएगा पैलियोलिथिक, पैलियोलिथिक नहीं, नियोलिथिक टाइम पीरियड में हुआ था, ठीक है। अब जो अगला काल आता है वो आता है नियोलिथिक, ठीक है। नियो मतलब होता है न्यू, ठीक है। और लिथिक मतलब मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया स्टोन। तो ये न्यू स्टोन एज था। सबसे पहला था पैलियोलिथिक, वो क्या था, पैलियो मतलब ओल्ड स्टोन एज, ठीक है, ये था न्यू स्टोन एज। और बीच में एक आया था मेसोलिथिक। मेसो को हम बताया आपको माइक्रोलिथिक आप कह सकते हैं, माइक्रो मतलब स्मॉल स्टोन एज आप कह सकते हैं, मतलब छोटे छोटे स्टोन्स का यूज़ किया जाता था, ठीक है। नियोलिथिक में क्या हुआ था, न्यू स्टोन एज में क्या हुआ था, सबसे पहला जो है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की आग की डिस्कवरी हुई थी, फायर की डिस्कवरी हुई थी। दूसरा है व्हील्स की डिस्कवरी हुई थी, ठीक है, पहियों की डिस्कवरी आपके नियोलिथिक एज में हुई थी। अच्छा, अब क्या हुआ था, जब फायर्स की डिस्कवरी हो गई, पहिए की डिस्कवरी हो गई, तो धीरे धीरे जो है क्या करेंगे लोग, अब जो है लोग डेवलप हो गए और अब जो खाना जो भी ये भोज्य पदार्थ खा रहे हैं उसको कच्चा ना खा करके कैसे खाएंगे, पका करके खाएंगे, ठीक है। हंटिंग करेंगे और जो भी पाएंगे हंटिंग से जो भी प्राप्त होगा उसे पका करके खाएंगे। तो ये जो है अब जो है कुक्ड फूड या फिर पका पकाया खाना जो है खाना शुरू कर दिए, ठीक है। अब जो है ये पका करके भोजन को अपने खाएंगे, ठीक है। साथ ही साथ फिशिंग तो करेंगे ही करेंगे, ठीक है, फिशिंग तो करेंगे ही करेंगे, हंटिंग भी करेंगे, फिशिंग भी करेंगे। और साथ ही साथ अब हंटिंग और फिशिंग के साथ साथ अब जनसंख्या बढ़ गई है और तादाद बढ़ गया है, तो कुछ ना कुछ अब जो है डेवलप हो रहे हैं ये, और अब धीरे धीरे ये जो है एग्रीकल्चर भी करना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो अगर बात करें नियोलिथिक टाइम पीरियड की, तो यहाँ पे जो है जो आपके खाने के लिए जो रोटी का जो व्यवस्था थी वो तीन तरीके से आती थी। फूड का सोर्स आपका तीन तरीका था, हंटिंग, एग्रीकल्चर और फिशिंग, ठीक है। तो ये एग्रीकल्चर भी अब करेंगे, ठीक है, एग्रीकल्चर भी करेंगे यानी कि खेती भी अब करेंगे, ठीक है, हंटिंग भी करेंगे, फिशिंग भी करेंगे, तीनों चीज़ करेंगे और तीनों चीज़ से जो भी प्राप्त होगा, ठीक है, उसको ये खाएंगे, ठीक है। फायर की, व्हील्स की और साथ साथ ही साथ पॉट्स यानी कि घड़ों की डिस्कवरी भी हो गई थी, ठीक है, पॉट्स की डिस्कवरी हो गई थी, इसीलिए जो है खाने को पका करके पॉट्स में पकाएंगे और उससे के साथ खाएंगे। ये बस हम समझने के लिए कह रहे हैं, आप इसको समझ सकते हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ें जो है हुई थी। अच्छा, आपसे अक्सर जो है क्वेश्चंस अब पूछते हैं कि एक भीमबेटका नामक एक स्थान है, ठीक है, जो कि मध्य प्रदेश में है, ठीक है। तो भीमबेटका जो है कहाँ किस टाइम पीरियड का है, ये आपसे पूछ देता है क्वेश्चन, ठीक है, कि भीमबेटका जो स्थान है जो कि मध्य प्रदेश में है वो किस टाइम पीरियड की जो है वो क्या कहा जाता है प्रसिद्ध साइट है, या फिर ऐसे पूछ देगा कि Bhimbetka is a famous site of which time period, ठीक है। तो आप जान लीजिएगा कि वो जो है भीमबेटका जो है वो मेजोलिथिक टाइम पीरियड का है, ठीक है। लिख देता हूँ, ठीक है, भीमबेटका ये आपके मध्य प्रदेश में है और ये आपका जो है मेजोलिथिक टाइम पीरियड का है, ठीक है, मेजोलिथिक टाइम पीरियड का है, आप देख सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों एक और जो है एक जगह है जिसका नाम है बुर्ज होम, ठीक है, बुर्ज होम, ध्यान रखिएगा, बुर्ज होम, और ये आपका जो है नियोलिथिक टाइम पीरियड का है। ये दो क्वेश्चन अक्सर आपसे पूछे गए हैं, इस इसलिए आपको इसको ध्यान रख लेना है, ठीक है। भीमबेटका और बुर्ज होम, भीमबेटका नियोलिथिक का और बुर्ज होम नियोलिथ मेजोलिथिक का भीमबेटका और बुर्ज होम आपका नियोलिथिक का, ठीक है। तो ये आपका जो है तीन काल थे और साथ ही साथ तीन आपके मतलब जो history के तीन डिवीजन थे, प्री, प्रोटो और हिस्टोरियन, जिसमें कि आपका जो है नियोलिथिक, प्रोटो और जिसमें कि आपका नियोलिथिक, उसके बाद पैलियोलिथिक और मेसोलिथिक तीन काल आपको मैंने बता दिए, ठीक है। आशा करते हैं इस चीज़ शुरुआत करते हैं आज इंडस वैली सिविलाइजेशन का। इंडस वैली सिविलाइजेशन के कई सारे नाम हैं, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता इसको कहते हैं, ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता कहते हैं। इसी को दोस्तों हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, हड़प्पन सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता, ठीक है। फिर इसको ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन या फिर कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं, ठीक है। ब्रॉन्ज एज भी मैं लिख देता हूँ, ठीक है, ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी कहते हैं, ठीक है। और भी इसके कई सारे नाम हैं, जैसे इसको मेलुहा सभ्यता भी कहा जाता है, ठीक है, मेलुहा सभ्यता, ये नाम आप शायद आपने नहीं सुना होगा, ठीक है, ये मेलुहा सभ्यता भी इसको कहते हैं, ठीक है, मेलुहा, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा, ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन, मेलुहा सभ्यता, ठीक है। और इसका एक और नाम है जो कि है सरस्वती सभ्यता या फिर सरस्वती सिविलाइजेशन, ठीक है। तो दोस्तों इतने इसके नाम है, सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता, ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन, मेलुहा सभ्यता और सरस्वती सिविलाइजेशन, ठीक है। अच्छा दोस्तों, इससे हट के थोड़ा सा बात करें, अगर इंडिया में तो इंडस वैली सिविलाइजेशन हो गया, बट अगर और बात करें कि एंशिएंट टाइम में कितनी सभ्यताएं थी, कितनी सिविलाइजेशंस थे, तो आप जान लीजिएगा एंशिएंट टाइम में कुल मिला के चार सभ्यताएँ या फिर फोर सिविलाइजेशंस थे, ठीक है। और उन चारों के बारे में हमको थोड़ा ना थोड़ा कुछ ना कुछ हमको ज़रूर जान लेना है, ठीक है। सबसे पहले जो सिविलाइजेशन थी वो थी आपकी मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन, ठीक है। सबसे बड़ी जो सभ्यता अभी तक मानी गई है वो थी आपकी मेसोपोटामिया की सभ्यता, ठीक है, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन या फिर मेसोपोटामिया की सभ्यता, ठीक है। सबसे पहले आपकी मेसोपोटामिया थी, फिर आपकी थी चाइना सिविलाइजेशन, ठीक है। फिर तीसरे नंबर पे आपका आता था इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है। और इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद जो आपका लास्ट था वो था इजिप्टियन सिविलाइजेशन या फिर इजिप्ट की सभ्यता, ठीक है, इजिप्ट की सभ्यता या फिर इजिप्टियन सिविलाइजेशन, ठीक है। तो Mesopotamia, China, Indus valley civilization और इजिप्शियन सिविलाइजेशन, इन सब के बारे में आपको थोड़ा थोड़ा जानना है, ठीक है। ये जितनी भी सभ्यताएं थीं, जितने भी सिविलाइजेशंस थे, ये किसी ना किसी नदी के किनारे स्थित थे, किसी ना किसी नदी के बैंक्स पे या फिर नदी के बिसाइड सब कह सकते हैं कि they all are situated besides any river, ठीक है। क्यों जो है नदी के किनारे थे? क्योंकि जो है अगर इंसान को जो है जीना है तो उसके लिए उसको सबसे जो बेसिक उसकी रिक्वायरमेंट है वो होती है पानी की, ठीक है। हवा तो है ही, हवा के साथ साथ पानी भी ज़रूरी है, ठीक है। तो पानी उसको कहाँ से मिलेगा? किसी ना किसी नदी से मिलेगा। इसीलिए जितनी भी सभ्यताएं थीं वो सारी जो है किसी ना किसी नदी के किनारे। तो सबसे पहले बात करें अगर हम मेसोपोटामिया सभ्यता की, तो मेसोपोटामिया दो वर्ड से मिलकर के बना हुआ है, मेसो और पोटानिया, ठीक है। मेसो का मतलब होता है दोस्तों इन बिटवीन या फिर बीच में, ठीक है। मेसो का मतलब होता है इन बिटवीन या फिर बीच में। थोड़ा सा मैं कुछ समय के लिए इसको मैं रफ कर देता हूँ, इसके बाद में फिर से लिख दूंगा, ठीक है, ठीक है। मेसोपोटामिया का मतलब होता है, मेसो मतलब होता है बीच में या फिर इन बिटवीन, ठीक है, और पोटानिया मतलब होता है रिवर, ठीक है। तो दोस्तों ये जो मेसोपोटामिया की जो सभ्यता थी, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन जो था, वो दो नदियों के बीच में सिचुएटेड था, ठीक है। और दो नदियां कौन कौन सी थी? एक नदी का नाम था दजला और दूसरे नदी का नाम था फराद, ठीक है। नाम याद रख लीजिएगा आप लोग, ये दो नदियों के बीच में सिचुएटेड था, ठीक है। एक नदी का नाम था आपका दजला, ठीक है, दजला, ठीक है, और दूसरी नदी का नाम था फराद, ठीक है। दजला और फराद नदी के बीच में ये सिचुएटेड था, ठीक है। इस दजला नदी को आज के प्रेजेंट टाइम में हम जानते हैं यूफ्रेटस के नाम से, ठीक है, यूफ्रेटस, इसको भी ध्यान रखिएगा। और इस ये फराद नदी और कोई नदी नहीं बल्कि ये टिग्रिस रिवर है, इसका नाम आपने ज़रूर सुना होगा, ठीक है। टिग्रिस नदी और यूफ्रेटस नदी के बीच में स्थित था ये मेसोपोटामिया सभ्यता या फिर मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन। इसका एक और नाम आता है, इसको हम इराक और ईरान की सभ्यता कहते हैं, ठीक है। इराक और ईरान की सभ्यता भी हम कहते हैं क्योंकि ये इराक और ईरान जो देश है उसके एरिया के लगभग में ये सिचुएटेड था, ठीक है। तो यहाँ से इतने क्वेश्चन बन सकते हैं किस नदी पर था, यूफ्रेटस या और टिग्रिस। अगर ओल्ड मतलब अगर पुराने लैंग्वेज में पूछेगा तो दजला और फराद दिया रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से आप इतना बातें अगर आपको ध्यान में है तो आपके सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे, ठीक है। दूसरा दोस्तों जो सभ्यता आता है वो हमारा आता है चाइना की सभ्यता या फिर चाइना चाइनीज़ सिविलाइजेशन या फिर चाइना की सभ्यता, ठीक है। तो अगर बात करें चाइना की सभ्यता किस नदी के किनारे थी, तो आप सभी जानते होंगे कि चाइना की जो सभ्यता थी वो थी आपकी होंग हो नदी के किनारे, ठीक है। चाइना की जो जो सिविलाइजेशन था, चाइनीज़ सिविलाइजेशन आपके हुआंग हो नदी के किनारे थे। किस नदी के? हुआंग हो। लिख लीजिएगा आप लोग अगर नोट्स बना रहे होंगे तो ज़रूर लिख लीजिएगा, होंग हो नदी के किनारे ये स्थित था। अच्छा, इस होंग हो नदी को दोस्तों हम कहते हैं सॉरो ऑफ चाइना, ठीक है। ये नाम बहुत आप ध्यान रख लीजिएगा क्योंकि ये अक्सर पूछा जाता है कि which river is known as sorrow of China, ठीक है। तो सॉरो ऑफ चाइना हम कहते हैं होंग हो रिवर को, ठीक है। क्यों सॉरो ऑफ चाइना कहते हैं? क्योंकि दोस्तों जब मैं आपको पढ़ाऊंगा ज्योग्राफी में उसमें बताऊंगा कि नदियों का एक काम है कि रास्ता बदलना, ठीक है। ये हर कुछ कुछ दिनों पे जो है रास्ता बदल दिया करती हैं, ठीक। अब क्या होगा कि ये जो होंग हो रिवर है इसके किनारे आप देख सकते हैं पूरी सभ्यता ही थी, पूरी सिविलाइजेशन ही थी, और अभी भी पर्टिकुलर टाइम पीरियड में भी कई सारे गाँव स्थित हैं, ठीक है। तो क्या होता है जब इसने रास्ता बदला, मान लीजिए ऐसे हो गई तो ये सारे गाँव चले गए, ठीक है। अब ये जब गांव चले गए तो क्या हो गया, यहाँ पे शोक हो गया या फिर ये जो है एक तरीके से सबको ले डूबा, ठीक है। तो इसीलिए इसको जो है शोक कहते हैं। कहाँ का? चाइना का शोक। अच्छा, शोक से, नदियों के शोक से और दो तीन क्वेश्चन बनते हैं, जैसे बिहार का शोक किस नदी को कहते हैं, ठीक है। सौरो ऑफ बिहार भी आप ध्यान रख लीजिए यहीं से, ठीक है। यहीं से आप अगर पढ़ रहे हैं तो पूरे चीज़ों को आप डिटेल में पढ़िए, जितना भी आप उस पर पढ़ पाएँ उतना पढ़िए, ठीक है। Sorrow of China, sorrow of Bihar, एक और पूछता है सौरो ऑफ उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा, और आखिरी में आप सौरो ऑफ बंगाल, ठीक है। ये चार नदियों को ध्यान रख लीजिए। तो बंगाल ऑफ बिहार की बात करें, सौरो ऑफ बिहार हम कहते हैं कोसी नदी को, ठीक है, रिवर कोसी को हम कहते हैं सौरो ऑफ बिहार। अगर सौरो ऑफ उड़ीसा की बात करें तो सौरो ऑफ उड़ीसा हम कहते हैं, पहले ये जो है लिख करके आया करता था महानदी, अगर महानदी आपके नहीं लिख करके आया हुआ है तो आप लिखेंगे ब्राह्मी नदी, ठीक है, ब्राह्मी नदी लिखेंगे, ठीक है। ब्राह्मी नदी को हम कहते हैं सौरो ऑफ उड़ीसा, ठीक है। वहीं अगर सौरो ऑफ बंगाल की बात करें तो पहले जो है दामोदर लिख के आया करता था पेपर्स में, पेपर में, अब जो है दामोदर कहीं कहीं नहीं लिखा रहता है, दामोदर की जगह लिख दिया जाता है हुगली नदी, ठीक है। तो आप ध्यान रख लीजिएगा, अगर दामोदर ऑप्शन में है तो दामोदर, नहीं तो हुगली, ठीक है। दोनों जो है लगभग आप कह सकते हैं उसी की ट्रिब्यूटरी है। और इस ब्राह्मी की जगह आपका एक और नाम आ जाता है जो आता है महानदी। तो ब्राह्मी अगर है तो ब्राह्मी, नहीं तो महानदी आपको टिक करके आना है, ठीक है। तो चाइना की सभ्यता जो थी वो होंगहो नदी के किनारे थी। होंगहो नदी को हम सौरो ऑफ, ठीक है, सौरो ऑफ चाइना कहते हैं। सौरो ऑफ बिहार कोसी नदी को कहते हैं। सौरो ऑफ उड़ीसा ब्राह्मी नदी या फिर महानदी को कहते हैं। वहीं अगर सौरो ऑफ बंगाल की बात करें तो हम उड़ीसा, सौरो ऑफ बंगाल की बात करें तो हम दामोदर या फिर हुगली नदी को हम कहते हैं, ठीक है। तो इतने क्वेश्चंस आपके जो है चाइना सिविलाइजेशन से बन सकते थे, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से नहीं आता है, ठीक है। अच्छा, अब बात करें तीसरी जो सभ्यता थी वो थी हमारी इजिप्ट की सभ्यता, ठीक है। क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन था, लेकिन इंडस वैली को तो हमको पूरे डिटेल में पढ़ना है क्योंकि ये तो इंडिया का ही था, ठीक है। तो इंडस वैली से पहले जो है हम जान लेते हैं कि जो आपका इजिप्ट की जो सभ्यता थी उसमें क्या था, ठीक है। तो इजिप्ट से जितने भी क्वेश्चंस बनते होंगे उसको भी हम अभी डिस्कस करते हैं, ठीक है। इजिप्ट, इजिप्ट की सभ्यता दोस्तों, इजिप्शियन सिविलाइजेशन आपका जिस नदी के किनारे स्थित था उस नदी का नाम था रिवर नाइल, ठीक है। क्या नाम था? रिवर नाइल के किनारे ये स्थित था, ठीक है, रिवर नाइल। अच्छा, ये रिवर नाइल और कोई नदी नहीं है दोस्तों, वही नदी है जिसको इस समय आप जानते हैं longest river of the world के नाम से, ठीक है। ये प्रेजेंट टाइम की जो है सबसे लंबी नदी है, ठीक है, longest river of world present time में है, ठीक है। अच्छा, मैंने कुछ समय पहले आपको पिछले वीडियो में जो है आपको फादर ऑफ history के बारे में बताया था कि किसको हम कहते हैं फादर ऑफ history. तो आप जानते होंगे कि फादर ऑफ history हम कहते हैं हेरोडोटस को, ठीक है। हेरोडोटस को ही दोस्तों एक चीज़ और का फादर कहा जाता है जिनको हम कहते हैं फादर ऑफ डेल्टा के नाम से भी हम इनको जानते हैं, ठीक है। फादर ऑफ डेल्टा के नाम से हम जानते हैं किसको? हेरोडोटस को। क्यों फादर ऑफ डेल्टा कहते हैं दोस्तों? क्योंकि इन्होंने ही सबसे पहला डेल्टा जो है डिस्कवर किया था। अच्छा, डेल्टा क्या होता है अगर कुछ लोग को नहीं समझ में आता है तो थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, जैसे मान लीजिए कोई भी नदी है, ठीक है, तो नदी गिरने का, जैसे मान लीजिए कभी भी नदियाँ जो है पहाड़ पर से आती हैं और नीचे जो है गिरती हैं, ठीक है, तो नदी अगर गिरेगी तो दो कंडीशन बनते हैं, या तो किसी प्लेन या फिर किसी समतल भाग में चली जाएगी, या तो वो किसी सागर वगैरह में चली जाएगी। तो अगर ऊपर से आ रही है और बहुत तेज़ उसकी धार है, ठीक है, और वो डायरेक्ट अगर मान लीजिए किसी सागर वगैरह में या फिर किसी दूसरी नदी में जा रही है तो क्या करेगा, उसकी धार तेज़ रहेगी। तो जैसे आप मान लीजिए मग से अगर, ये मग या फिर जग से अगर आप पानी गिराएं किसी मिट्टी में तो क्या होता है, मान लीजिए मिट्टी है उसमें क्या होगा, जैसे अगर किसी चीज़ से ऐसे गिराया जाएगा तो यहाँ की जो मिट्टी होगी वो कट करके और ये कहा जाए यहाँ से रिमूव होकर के और कुछ इस टाइप की मतलब शेप फॉर्म हो जाएगा, यहाँ से मिट्टी हट जाएगी और जा करके यहाँ पर डिपॉजिट हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसे डिपॉजिट को दोस्तों हम कहते हैं एक्सचूरी, ठीक है, एस्चुरी कहते हैं, ठीक है। और दूसरी एक और डिपॉजिट होती है, ठीक है, ठीक, ये होता है एस्चुरी, ठीक है। ये कब होता है, जब नदी की जो बहाव है, जो वेलोसिटी है, जो स्पीड है, बहुत तेज़ी के साथ अगर कहीं गिरती है तो एस्चुरी फॉर्मेशन करेगी। वहीं दोस्तों अगर मान लीजिए किसी प्लेन पे चलती है तो धीरे धीरे क्या होगा, चलते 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 दूर से चलते हुए आएगी, ठीक है, तो क्या होगा, उसका जो वेलोसिटी है, उसकी जो स्पीड है वो धीरे धीरे कम हो जाएगी। और कम होने के साथ साथ क्या होगा, जो ईंटें पत्थर जो कंकड़ वगैरह जो उठाई रहेगी, तो जब तक तेज़ रहेगी वेलोसिटी तब तक तो चलेगा, लेकिन कुछ समय बाद जब कम हो जाएगा तो एक जगह आकर के डिपॉजिट हो जाएगा, ठीक है। और अगर कहीं से दो नदियाँ आ रही हैं मान लीजिए, ठीक है, तो या फिर ऐसे देख लीजिए, दूसरी भाषा में अगर समझने की कोशिश करें, मान लीजिए जैसे एक रिवर है जा रही है और डिपॉजिट कहीं कर रही है, ठीक है, ऐसे जा रही है, यहाँ पे ऐसे जा रही है और यहाँ पे ऐसे डिपॉजिट कर दी, ठीक है। और कुछ समय बाद क्या होगा, जब ये पूरा डिपॉजिट हो जाएगा तो नदी अब कैसे बहने लगेगी, जैसे पहले ऐसे जा रही थी, अब यहाँ पे तो पूरा वो आ गया, कंकड़ जो है डिपॉजिट हो गया, अब नदी जो है अपना रास्ता बदल देगी, ऐसे हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है एक ऐसे आकृति फॉर्म हो जाएगी जिसको हम कहेंगे डेल्टा, ट्रायंगुलर शेप की आकृति फॉर्म हो जाएगी जिसको हम कहेंगे डेल्टा, ठीक है। तो ये डेल्टा क्या होता है आप आशा करते हैं समझ में आ गया होगा, ठीक है। नदियों की डिपॉजिट होती है, ईंटें पत्थरों की डिपॉजिट होती है, ठीक है। अगर आपसे पूछता है सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है तो आप जानते होंगे इस समय जो है सुंदरबन का डेल्टा जिसको हम कहते हैं, ठीक है, सुंदरबन का डेल्टा इसमें सबसे बड़ा डेल्टा है, ठीक है, सुंदरबन का डेल्टा इस समय सबसे बड़ा डेल्टा है। फादर ऑफ डेल्टा किसको कहते हैं, हेरोडोटस को कहते हैं। अब डेल्टा की बात यहाँ पे कैसे आ गई, ठीक है, हम तो रिवर नाइल को पढ़ रहे थे, तो डेल्टा सबसे पहला जो डेल्टा देखे थे हेरोडोटस वो और कहीं नहीं इसी नाइल नदी में देखे थे, इसी जो है नाइल रिवर में देखे थे। अच्छा, इजिप्ट एक ऐसा कंट्री था दोस्तों जहाँ पे पहले कोई नदी नहीं थी, फिर वहाँ पर जो है अचानक से एक नदी आने लगी जिसका नाम पड़ा रिवर नाइल, ठीक है। तो पहले कोई नदी नहीं थी, वहाँ पर पानी रहता ही नहीं था, बाद में नाइल रिवर आ गया, इसीलिए इस नाइल रिवर को जो है इजिप्ट वाले कहते हैं जो है इजिप्ट का वरदान, ठीक है। तो इसको हम जो है इजिप्ट के वरदान के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इजिप्ट को हम मिस्र कहते हैं हिंदी में, ठीक है। तो मिस्र का वरदान हम किस नदी को कहते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं blessing of blessing of Egypt हम कहते हैं रिवर नाइल को, तो ये भी बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। Blessing of blessing of Egypt हम कहते हैं रिवर नाइल को, ठीक है। और अगर बात किया जाए कि डेल्टा की बात हो गई, ठीक है, ब्लेसिंग ऑफ, अच्छा इजिप्ट में जो दोस्तों एक एक प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, ठीक है, जिसका नाम होता है कीमिया, ध्यान रखिएगा, एक मिट्टी पाई जाती है इजिप्ट में जिसका नाम होता है कीमिया, ठीक है। अच्छा, कीमिया जो है काले रंग की मिट्टी होती है जिसमें बहुत सारे बहुत प्रकार के जो है वो ओर्स पाए जाते हैं, ठीक है, बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं, बहुत सारे ओर्स पाए जाते हैं, ठीक है। और उन ओर्स की स्टडी की जाती है और किसी भी तत्वों का स्टडी या फिर किसी भी ओर्स का स्टडी, ठीक है, अलग अलग एलिमेंट्स की स्टडी ही क्या कहलाती है, केमिस्ट्री कहलाती है। इसीलिए अब आपको समझ में आ रहा होगा कि केमिस्ट्री का नाम कहाँ से पड़ा है, तो इसी कीमिया नाम से जो है जो मिट्टी पाई जाती है इजिप्ट में, इसी नाम से जो है केमिस्ट्री सब्जेक्ट का नाम जो है केमिस्ट्री पड़ा है, ठीक है, कीमिया से बना है केमिस्ट्री, ठीक है। आशा करते हैं ये बात आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ रही होगी, ठीक है।
अच्छा दोस्तों, जो मिस्र के लोग हुआ करते थे वो बहुत ही जो है पुरानी मतलब पौराणिक उनकी मान्यताएं हुआ करती थी। जैसे वो मानते थे कि आत्मा और जैसे आत्मा परमात्मा की जो बिलीव होती है वो इजिप्ट में बहुत ज़्यादा होती है, पुराने सोच वाले हुआ करते थे, ठीक है। तो उनका क्या कहना था कि कोई भी आत्मा जो है जितने दिन वो शरीर में रहती है, जितने दिन इस पृथ्वी पर रहेगी उतने ही दिन या फिर उससे कुछ ज़्यादा दिन जो है वो जो है दूसरे जो मतलब दूसरा जो वर्ल्ड है, ठीक है, उसमें भी रहेगी, ठीक है, शरीर के बाहर भी उतने ही दिन रहेगी आत्मा, ठीक है। तो क्या हुआ करता था पहले इजिप्ट में अगर कोई राजा महाराजा कोई मरा करते थे तो उनके साथ साथ उनके कई सारे नौकरों को भी मार दिया जाता था, ताकि वो जो नौकर हैं वो उनकी सेवा जो है जिस भी वो जिस भी दुनिया में जा रहे हों दूसरे दुनिया में, वहाँ पर भी वो नौकर चाकर उनके साथ जाएँ और उनकी सेवा कर सकें, उनकी आत्मा जो है उनकी आत्मा की सेवा कर सके, ठीक है। और इजिप्ट में जो है चूँकि ये मान्यता थी इसीलिए क्या करते थे, ये जो डेड बॉडीज़ हुआ करती थी उस पर कई सारे लेप वगैरह लगा करके और उसको प्रिजर्व करते थे, ठीक है। और उसी प्रिजर्व मतलब जो प्रिजर्व करते थे उस डेड बॉडी को ही मम्मी कहा जाता था, आप लोग जानते होंगे। और उसको जो है वो लोग एक बक्से में डाल करके वो बंद कर दिया करते थे और एक पिरामिड टाइप का बना देते थे, ठीक है। तो इजिप्ट में जो राजाओं का जो वो मतलब राजाओं की जो कब्र हुआ करती थी उसका नाम हुआ करता था पिरामिड, ठीक है। इजिप्ट में जो राजाओं की कब्र हुआ करती थी उसका नाम होता था पिरामिड या फिर, फिर हाँ पिरामिड आप कह सकते हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ा पिरामिड जो इजिप्ट में है, जो सबसे ख़तरनाक आप कह सकते हैं, ख़तरनाक मैं क्यों कह रहा हूँ अभी मैं बताता हूँ, ठीक है। तो इजिप्ट में जो सबसे ख़तरनाक पिरामिड जो है वो आपका कह सकते हैं आपकी आप उसका नाम है आपका गीज़ा का पिरामिड, ठीक है। गीज़ा का पिरामिड जो सबसे खतरनाक पिरामिड है इजिप्ट में वो है गीज़ा का पिरामिड या फिर पिरामिड ऑफ गीज़ा आप उसको कह सकते हैं, ठीक है। जो इजिप्ट में जो सबसे खतरनाक जो पिरामिड है वो है गीज़ा का पिरामिड, ठीक है। अच्छा, इजिप्ट में राजाओं को क्या कहा जाता था? तो इजिप्ट में राजाओं को कहा जाता था फेरो या फिर फराओ, अगर आप हिंदी में कहते हैं तो फराओ या फिर फेरो इनको कहा जाता था, ठीक है। तो और इन्हीं राजाओं के जो फेरोज़ की जो पिरामिड हुआ करती थी उसको हम कहते थे जो है कब्र को जो है पिरामिड कहते थे। और सबसे बड़ा या फिर सबसे खतरनाक जो पिरामिड है वो कौन सा है? गीज़ा का पिरामिड है। ऐसा क्यों मैं कह रहा हूँ कि सबसे खतरनाक पिरामिड क्यों है गीज़ा का पिरामिड? क्योंकि गीज़ा के पिरामिड में दो ऐसी अजूबे हैं जो अभी तक लोग पता ही नहीं कर पाए हैं क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों होता है, क्या क्या अजूबे हैं, आइए देखते हैं। जैसे ही आप गीज़ा के पिरामिड में अंदर जाएंगे, धीरे धीरे आप अंदर जाएंगे अंदर जाएंगे तो ग्रेविटी कम हो जाती है, आप क्या होते हैं, ऊपर उठने लगते हैं, ठीक है। ग्रेविटी कम हो जाती है, आप ऊपर उठने लगते हैं। एक यहाँ की ये अजूबा है। और दूसरा अजूबा ये है कि कोई भी मशीन उसके अंदर ले जाया जाता है, मोबाइल कैमरा वगैरह, वो ख़राब हो जाता है, माल फंक्शन हो जाता है, एकदम ख़राब हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ की दो विशेषताएं हैं, ठीक है। आप एकदम मतलब यहाँ पे जाएंगे तो कह सकते मतलब कहा जा सकता है कि आप एकदम जो है डर जाएंगे, ठीक है। गीज़ा का पिरामिड बहुत ही खतरनाक है, ठीक है। तो ये था इतना जो है, ये जो तीन सिविलाइजेशन थे या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन के अलावा जो तीन सिविलाइजेशंस थे उनके बारे में, और मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया है। इजिप्ट से इससे ज़्यादा क्वेश्चन कहीं नहीं आने वाले हैं, चाइना सिविलाइजेशन से इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और अगर आपसे पूछते हैं कि इजिप्ट की कैपिटल कौन सी है, तो आप सभी जानते होंगे इसका कैपिटल है काहिरा, ठीक है। इजिप्ट की कैपिटल पूछा जाता है, इजिप्ट की कैपिटल है काहिरा, ये भी आप जान लीजिएगा, ठीक है। तो इससे ज़्यादा क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे जाएंगे। चाइना वगैरह की कैपिटल तो सबको पता होती है, ठीक है।
तो इतने जो है चीज़ें आपसे पूछे जाएंगे। अब अगर बात करते हैं दोस्तों हड़प्पा सभ्यता की, हड़प्पा सभ्यता में आ जाते हैं तो हड़प्पा सभ्यता के मैंने कई सारे नाम लिख दिए, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता, ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन, मेलुहा और सरस्वती सभ्यता भी इसका नाम था, ठीक है, सरस्वती, ठीक है, सरस्वती सभ्यता, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों पूछता है कि सिंधु घाटी सभ्यता या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन को सिंधु घाटी सभ्यता किसने कहा था, तो आप ध्यान रख लीजिएगा इनका नाम था जॉन मार्शल, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, ठीक है। अक्सर पूछा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का नाम सिंधु घाटी सभ्यता किसने रखा था, तो आप ध्यान रख लीजिएगा कि ये रखा गया था जॉन मार्शल के द्वारा, ठीक है। जॉन मार्शल कौन थे अभी हम आगे देखेंगे, ठीक है। जॉन मार्शल के द्वारा जो है सिंधु घाटी सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता कहा गया था। हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा गया था, क्योंकि सबसे पहला जो नगर या फिर जो सबसे पहले सिटी जो मिली थी उसका नाम हमने रखा था हड़प्पा, इसीलिए पूरी सभ्यता को हमने सिंधु हड़प्पा सभ्यता या फिर हड़प्पन सिविलाइजेशन कह दिया, ठीक है। ब्रॉन्ज सिविलाइजेशन क्यों कहा, क्योंकि इसमें ब्रॉन्ज मिला है, ठीक है, ब्रॉन्ज सिविलाइजेशन। अब ये वाला शब्द नया है, मेलुहा सभ्यता क्यों कहते हैं, ठीक है। जो अभी मैंने आपको सभ्यताएं बताई, तीन सभ्यताएं, उसमें मैंने आपको सबसे पहले सभ्यता बताया था मेलुहा सभ्यता, सॉरी मेसोपोटामिया सभ्यता, ठीक है। तो जो मेसोपोटामिया के जो लोग थे ना, या फिर मेसोपोटामिया सभ्यता के बारे में जब पढ़ेंगे तो हमें पता चलता है कि मेसोपोटामिया के लोग जो है इस इंडस वैली सिविलाइजेशन को या फिर सिंधु घाटी सभ्यता को ये मेलुहा सभ्यता कहा करते थे, इसीलिए इसका एक नाम मेलुहा सभ्यता भी है, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगर डिटेल में जाएं तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा बोला जा सकता है, बट इतना आपके लिए सफिशिएंट होगा। सरस्वती सभ्यता क्यों कहते हैं दोस्तों, क्योंकि ये जो इंडस नदी थी और उसके नीचे ही जो है माना जाता है कि सरस्वती नदी भी बहती थी और उन दोनों के ये बीच में हुआ करता था कुछ इंडस वैली सिविलाइजेशन, इसीलिए इसका नाम सरस्वती सभ्यता भी कहा गया था, ठीक है। तो ये तो था दोस्तों मतलब क्यों इसका नाम पड़ा, ठीक है। अब बात करते हैं कि कैसे ये जो है इसकी खुदाई वगैरह कैसे हुई। तो हम बात करते हैं दोस्तों, सबसे पहले क्या हुआ था 1826 में या फिर 1826 में एक आदमी हुआ करते थे जिनका नाम था, जिनका नाम था चार्ल्स मेसान, ठीक है। 1826 में चार्ल्स मेसान हुआ करते थे, जिन्होंने एक डोम देखा था हड़प्पा में, ठीक है। जो व्यक्ति हुआ करते थे उनका नाम था चार्ल्स मेसान, ठीक है। इन्होंने एक डोम ऑब्जर्व किया था हड़प्पा में, बट चूंकि उसके बारे में कुछ अच्छे से पता नहीं था, कोई जानकारी नहीं थी, इसीलिए इतना माना कि इनको नहीं मिला, कुछ इनके बारे में इनका सुना नहीं गया और इन मतलब उतना उसमें ध्यान कोई नहीं दिया। लेकिन फिर क्या होता है दोस्तों, 1853 के करीब में, 1853 के करीब में क्या होता है कि लाहौर और कराची के बीच में, ठीक है, लाहौर और कराची के बीच में, ध्यान रखिएगा ये दोनों नाम, ठीक है, ये पाकिस्तान के इलाके हैं। लाहौर और कराची के बीच में रेलवे की पटरियाँ बिछाई जा रही थी कि क्या हुआ कि जो मजदूर थे उनको कई सारे ईंटें मिले, ठीक है। और कुछ समय बाद क्या हुआ, उस समय तो ईंटें मिले तो बताया नहीं किसी ने, उसके घर वगैरह बना लिए या फिर तोड़ तोड़ के डालने लगे। बट कुछ समय बाद क्या हुआ कि जो मतलब यहाँ पे जो खुदाई हो रही थी, ईंट की पटरियाँ बिछाई जा रही थी, वो दो बंधु लोग थे जिनको हम कहते हैं ब्रिटसन बंधु, या फिर उनका दो लोग का नाम था विलियम ब्रिस्टन और जॉन ब्रिस्टन, ठीक है। इन दोनों लोग का नाम रख दीजिएगा आप, ठीक है। ये भी पूछ देता है कि किसके अंडर में खुदाई हो रही थी, तो विलियम ब्रिस्टन ठीक है, और जॉन ब्रिस्टन, ठीक है, इनको ब्रिस्टन बंधु कहते हैं, ठीक है, ब्रिस्टन ब्रदर्स थे, ठीक है, विलियम ब्रिस्टन और जॉन ब्रिस्टन, इनके अंडर में यहाँ पे खुदाई चल रही थी। उसी में क्या होता है कि कुछ समय बाद जो है सरकार की फंडिंग जो है फेल हो जाती है और काम रोक दिया जाता है। तो काम जब रुक जाता है तो मजदूर लोग कहते हैं कि क्यों काम रुक गया, तो ये कहते हैं भाई कि हमारे पास से जो है सरकार फंडिंग ही नहीं है जो है, और इस समय जो काम चल रहा था वो जो है पटरियों के किनारे वो जो गिट्टी डाली जाती है उसका काम चल रहा था। तो इसी में से एक मजदूर ने कहा कि हम अगर आपको ईंटें ला के दे दें तो क्या आप काम को जारी रखेंगे? तो ये कहे हाँ भाई क्यों नहीं जारी रखेंगे, ठीक है। तो वो जो है ईंटा दिखाने लगा, धीरे धीरे जो ईंटा वो जो मिला था नीचे उसको निकालने लगा। अच्छा, अब जब वो ईंटा आने लगा उसको तोड़ तोड़ के लोग इसके किनारे पटरियों के किनारे किनारे डालने लगे। बट क्या हुआ दोस्तों कि वो जो ईंटें थे उनकी कुछ जो शेप था वो कुछ अलग टाइप का था, ठीक है, जो कि ऑर्डिनरी ईंटों से जो है थोड़ा अलग था, थोड़ा भिन्न था, ठीक है। तो इन लोग का दिमाग जो है कहीं ना कहीं गया कि ये तो जो है हो ना हो कुछ तो गड़बड़ है, ठीक है। तो सबसे इसके पहले की बात थी दोस्तों कि जो है हमारी जो आ, हमारी जो history शुरू हुआ, हुआ करती थी, जो हम भारत की इतिहास जो मानते थे वो लगभग 1500 बीसी से मानते थे, यानी कि आज से लगभग 2000 साल ये और लगभग 1500 साल ये, यानी कि लगभग हम आप कह सकते हैं साढ़े तीन हज़ार से चार हज़ार साल पहले की इतिहास हम पढ़ते थे। बट ये जब सिंधु सभ्यता मिली, ठीक है, इस टाइम पीरियड से हमारा जो इतिहास था वो लगभग हज़ार साल पंद्रह सौ साल पहले और चला गया, ठीक है, और पहुंच गए हम धीरे मतलब लगभग हज़ार पंद्रह सौ साल पीछे, ठीक है। तो ये जो विलियम ब्रिस्टन और जॉन ब्रिस्टन थे, इनके मन में खटका कि ये हो ना हो ये ईंटें जो है कहीं ना कहीं और मतलब आर्कियोलॉजिकल ईंटें हैं, प्राचीन समय के हैं, और इन्होंने जो है इतला किया या फिर इन्होंने खबर दिया आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट में, जिस जिस समय उसके हेड हुआ करते थे उस समय आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के हेड थे जब इन्होंने बताया था या फिर 1853 में, उनका नाम था अलेक्जेंडर कनिंघम। ये भी आप नाम याद रखिएगा, पूछता है कि किसके अंडर में हुआ था, ठीक है, उस समय आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के अध्यक्ष कौन थे या फिर हेड कौन थे, तो उस समय उसके हेड थे अलेक्जेंडर कनिंघम, याद रखिएगा, ठीक है। क्या नाम था? अलेक्जेंडर। आज से हम शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो आज के हमारे जो टॉपिक है दोस्तों वो है इंडस वैली सिविलाइजेशन। हालांकि मैंने इस पर आपको ऑलरेडी जो है थोड़ा सा डिस्कस किया हुआ है और थोड़ी बहुत जानकारियाँ मैंने आपको एक इंट्रोडक्शन के रूप में दी हुई है, लेकिन कोई बात नहीं है, फिर से मैं इसको शुरुआत से बताता हूँ, ठीक है। इंडस वैली सिविलाइजेशन के दोस्तों बहुत सारे नाम हैं, ठीक है, जैसे इसको सिंधु सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता, मेलुहा सभ्यता, सरस्वती सभ्यता, कई सारे नामों से जाना जाता है, कई सारे सिविलाइजेशन के नाम से जाना जाता है इसे, ठीक है। और क्वेश्चन पूछते हैं आपसे कि भाई इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन नाम किसने दिया था, इसे हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है या फिर हड़प्पन सिविलाइजेशन क्यों कहा जाता है, इस टाइप से क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा आपको बता दें, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में अपने बताया है कि एंशिएंट टाइम में जो है अगर टाइमलाइन की बात करें तो तीन पीरियड्स मैंने आपको बताए हैं। कि एक था सबसे पहला पैलियोलिथिक, जिसको हम कहे थे कि इसको कहते हैं पैलियोलिथिक को ओल्ड एज सिविलाइजेशन या फिर ओल्ड स्टोन एज सिविलाइजेशन, ठीक है, यानी कि इसमें जो है बड़े बड़े स्टोन्स का यूज हुआ था, इसलिए इसको हम ओल्ड स्टोन एज सिविलाइजेशन कहते हैं। उसके बाद आया था मेसोलिथिक, जिसको हम middle age middle stone age civilization कहिए या फिर माइक्रो स्टोन एज कहिए, क्योंकि छोटे छोटे पत्थरों का यूज़ किया गया था।
ऐसा मैंने आपको बता रखा है, ठीक है। उसके बाद आया था आपका न्यूलिथिक, जिसको हम कहते हैं न्यू स्टोन एज सिविलाइजेशन, ठीक है। तो स्टोन एज सिविलाइजेशन ये तीन थे जो कि जो है ख़त्म हो गए। और उसके बाद आया था स्टोन एज सिविलाइजेशन के बाद आया था आपका मेटल एज सिविलाइजेशन। क्या आया था? मेटल एज सिविलाइजेशन। इसमें जो है मेटल्स की जो है डिस्कवरी हुई थी और अलग अलग मेटलों का जो है यूज़ हुआ था, ठीक है। और मेटल एज सिविलाइजेशन में भी जो सबसे पहला सिविलाइजेशन आया था, ठीक है, वो आया था चैल्कोलिथिक, ठीक है, या फिर कॉपर एज सिविलाइजेशन आप उसको कहते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा, जो सबसे पहला उसके बाद आया था वो आया था आपका चैल्कोलिथिक या फिर कॉपर एज सिविलाइजेशन आप इसको कह सकते हैं, ठीक है। कॉपर एज सिविलाइजेशन, चैल्को मतलब होता है कॉपर और लिथिक मतलब स्टोन होता है, तो कॉपर स्टोन एज कहना ज़्यादा अच्छा होगा as compare to copper age के, ठीक है। कॉपर स्टोन एज आप इसको कहिए, ठीक है। और इस कॉपर स्टोन एज के बाद आपका आता है आयरन एज सिविलाइजेशन, जिसमें कि आयरन की यूज़ हुई थी। तो अगर इंडियन हिस्ट्री में देखा जाए तो ये जो आयरन एज सिविलाइजेशन था वो आप जो है वैदिक काल को मान सकते हैं, वैदिक पीरियड को मान सकते हैं, क्योंकि जो सबसे पहला जो इंडिया में आयरन की जो डिस्कवरी थी या फिर यूज़ था वो माना गया था कि आयरन का यूज़ सबसे पहले आर्यंस के द्वारा किया गया था या फिर आर्यों के द्वारा या फिर वैदिक कल्चर में किया गया था, ठीक है। लेकिन अब इन दोनों के बीच में आयरन एज सिविलाइजेशन और चैल्कोलिथिक यानी कि कॉपर स्टोन एज सिविलाइजेशन के बीच में एक और सिविलाइजेशन आता है, ठीक है, जो कि था इंडस वैली सिविलाइजेशन, जिसको कि हम जो है कांस्य युगीन सभ्यता या फिर ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी कहते हैं, ठीक है। अब इसको ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन क्यों कहते हैं दोस्तों? क्योंकि ये जो चैल्कोलिथिक जो मतलब यानी कि जो कॉपर जो आपका था वो कॉपर आप सभी जानते हैं कि बहुत ही हल्की धातु या फिर बहुत ही हल्का एलिमेंट हुआ करता है, ठीक है। तो क्या होता था, जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे वो कॉपर एज के ही थे, बट जब वो किसी चीज़ को मारते थे कॉपर से तो क्या होता था कि मुड़ जाता था ये, ठीक है, आप ऐसा कह सकते हैं, कॉपर से फेंक करके मारा जाएगा तो मुड़ जाता था और टूट जाता था ये जो भी चीज़ था, ठीक है। तो इन इन्होंने क्या किया, जो इंडस वैली सिविलाइजेशन के थे, इस कॉपर में इन्होंने मिला दिया टिन, ठीक है, और जैसे ही कॉपर में टिन मिलाया तो एक नया एलिमेंट बन गया जिसका नाम था ब्रॉन्ज, ठीक है। तो ब्रॉन्ज में कौन-कौन सा एलिमेंट होता है अगर आपसे पूछे, ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, तो उसमें कॉपर और टिन का एलॉय होता है या फिर मिक्सचर होता है ब्रॉन्ज, ठीक है। तो ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी इसको हम कहते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसका एक नाम ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन है, ठीक है। फिर इसका नाम आता है आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन तो है ही, ठीक है। उसके बाद आपको मैंने बताया था कि इसका नाम मेलुहा सभ्यता या फिर मेलुहा सिविलाइजेशन भी है और सरस्वती भी है, ठीक है, सरस्वती सभ्यता भी इसको हम कहते हैं, ठीक है। तो इसके कई सारे नाम थे दोस्तों जो अलग-अलग लोगों के द्वारा इसके नाम रखे गए थे, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों कि इसको जो है सबसे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन या फिर सिंधु घाटी सभ्यता नाम किसने दिया था, ये अक्सर क्वेश्चन पूछा गया है और कई बार पूछा गया है, तो आप ध्यान रख लीजिएगा कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का नाम Indus valley civilisation John Marshall के द्वारा, किसके द्वारा? जॉन मार्शल के द्वारा। इसको आप यहीं से याद रख लीजिएगा कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का इंडस वैली सिविलाइजेशन नाम रखा गया था जॉन मार्शल के द्वारा, ठीक है। ये जॉन मार्शल क्या थे अभी हम आगे बताएंगे और डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो जॉन मार्शल ने इसका नाम इंडस वैली सिविलाइजेशन रखा था। क्यों रखा था? क्योंकि ये जो सिंधु नदी थी, यानी कि जो इंडस नदी जो आ रही थी आपके, जैसे इंडिया का आपका कुछ मैप इस टाइप से है, ठीक है, ये आपका जो है ये समझ लीजिए जम्मू एंड कश्मीर का पार्ट है, ठीक है। तो इसमें जो इंडस रिवर थी उसी के पास में लगभग ये पाया गया था। अब पाया कैसे गया था इसके बारे में मैंने आपको बताया है पिछले वीडियो में, बट चलिए थोड़ा सा और जल्दी जल्दी हम डिस्कस करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले जो प्राचीन काल में हमारी जो सभ्यता थी या फिर हमारा जो इंडियन history था वो शुरू हुआ होता था लगभग 1500 या फिर 1000 बीसी पहले। मतलब जो हमारा जो कहा जाए कि जो history था वो आज से लगभग लगभग 1500 साल ये और 2000 साल ये, मतलब 3500 से 4000 साल पहले का था। लेकिन क्या हुआ कि बीच में जो है कराची और लाहौर के बीच में एक बार रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, ठीक है, और उसी रेलवे लाइन में जो है कुछ ईंटें प्राप्त हुई, ठीक है, कुछ ईंटें जो है प्राप्त हुए और ये ईंटें जो प्राप्त हुए इसने जो है हमारे ए जो history थी उसको लगभग लगभग हज़ार से बारह सौ साल पहले या फिर अगर और अच्छे से समझा जाए तो लगभग दो हज़ार साल पहले और जो है ढकेल दिया, ठीक है, लगभग दो हज़ार साल पहले जो है ये ईंटें हमारे history को ढकेल दिए, ठीक है। और धीरे धीरे जो है ये ईंटें जो है पूरे एक नगर में जो है विकसित होने लगी। मतलब एक एक ईंटे से जो है जब खुदाई होने लगी एक ईंटे को खोजने के लिए तो धीरे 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 बहुत सारे ईंटें मिलने लगे और पूरा ही जो है आप कहा जाए पूरी ही सिटी या फिर पूरा ही नगर या फिर पूरी सिविलाइजेशन मिलने लगा, जो कि लगभग इस समय जो है बीस लाख स्क्वायर किलोमीटर एरिया में फैला हुआ है, ठीक है। बीस lakh square kilometre, twenty lakh square kilometre में ये लगभग फैला हुआ है, ध्यान रखिएगा। तो ये जो है था, ठीक। अच्छा, इसके पहले भी जो है लगभग 1826 में अगर हम टाइमलाइन के अनुसार से समझें तो 1826 में एक लोग और हुआ करते थे, एक वैज्ञानिक कहा जाए या फिर एक इंसान थे जिनका नाम था चार्ल्स मेसन, जिसमें कि जो है एक डोम देखा था हड़प्पा के पास, ठीक है। चार्ल्स मेसन ने जो है इसके पहले एक डोम देखा था, ठीक है, हड़प्पा के पास। बट चूंकि जो है उस टाइम में इतना ज़्यादा जो है इसकी खोज हुई नहीं थी, इसलिए इन, इनके ऊपर इतना ध्यान नहीं दिया गया। और ये जो रेलवे लाइन की जो है जो घटना थी ये लगभग अट्ठारह सौ तिरपन या फिर 1853 के आसपास में ये बिछाई जा रही थी, ठीक है। तो ईंटें जो है धीरे धीरे मिलना शुरू हुए। अब जो खुदाई हो रही थी, आपसे क्वेश्चन पूछता है कि जो खुदाई हो रही थी वो किसके अंडर में हो रही थी, ठीक है। तो खुदाई हो रही थी ब्रिस्टन ब्रदर्स के अंडर में या फिर ब्रिस्टन बंधु आप कह सकते हैं, जिनके कि दो भाई लोग थे जिनका नाम था जॉन ब्रिस्टन और विलियम ब्रिस्टन, ठीक है। जो खुदाई ये हो रही थी कराची वाली, ये दो लोग बंधु लोग थे जिनका नाम था विलियम ब्रिस्टन, ठीक है, और जॉन ब्रिस्टन। तो दो बंधु लोग थे विलियम ब्रिस्टन और जॉन ब्रिस्टन, जिनके अंडर में ये खुदाई चल रही थी, ठीक है। और बीच में जो है काम रुकता है और मतलब इसका जो है आपका ये कहा जाए कि पूरे सभ्यता का खोज होना शुरू होता है। अच्छा, जब ये ईंटें मिले तो ईंटों की जो आकृति थी या फिर ईंटों की जो आप कह सकते हैं शेप था वो थोड़ा सा अजीब टाइप का था। मतलब जो हमारे जो ईंटें होते हैं उससे थोड़ा हट करके था, इसलिए जो है बात खटकी की जो है ये जो कहीं ना कहीं ये प्राचीन काल के ईंटें हैं या फिर यहाँ के ईंटें नहीं हैं, ये ईंटें कहाँ के हैं, इसको जो है जान लेना बहुत ही आवश्यक माना गया उस टाइम में, ठीक है। तो ये बात तुरंत ही जो है उस टाइम के आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट में चली गई, ठीक है। और उस टाइम आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के जो अध्यक्ष थे या फिर हेड हुआ करते थे उनका नाम था अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक है। तो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछेगा कि जब सिंधु घाटी सभ्यता या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन की खोज हुई थी उस टाइम जो है आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के हेड कौन थे, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा उस टाइम के आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के हेड थे अलेक्जेंडर, ठीक है, जेंडर कनिंघम, ठीक है। क्या नाम था? अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक है, यानी अलेक्जेंडर कनिंघम उस टाइम के जो है आपके आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के हेड हुआ करते हैं, जिन्होंने इस सिंधु घाटी सभ्यता या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन की खोज करना स्टार्ट कर दिया और इसकी खुदाई करना इसका स्टार्ट कर दिया, ठीक है। अब इन्हीं आर्क मतलब अलेक्जेंडर कनिंघम के डेथ के बाद एक और नए जो है हेड आते हैं जिनका नाम होता है जॉन मार्शल, ठीक है। ये जॉन मार्शल और कोई नहीं, यही थे जिनका नाम, जिन्होंने जो है इंडस वैली का नाम इंडस वैली रखा था, ठीक है। इनके जस्ट बाद आते हैं आपके जॉन मार्शल, ठीक है। कौन आते हैं? जॉन मार्शल। और इन जॉन मार्शल के अंडर में दो लोग काम किया करते हैं, एक का नाम होता है दयाराम, दयाराम साहनी और दूसरे का नाम होता है राखल दास बनर्जी, आर डी बनर्जी मैं लिख देता हूँ, ठीक है, आर डी बी लिख देता हूँ, ठीक है। राखल दास बनर्जी और दयाराम साहनी, ये दो लोग हुआ करते हैं, ठीक है। जो लोग जो है अब ये दो लोग ये इसके अंडर में और एक जॉन मार्शल, ये मिल करके जो है धीरे धीरे उसकी जो है विस्तार में या फिर कहा जाए कि उसकी डिटेलिंग जो है डिटेल में खोज करना शुरू कर देते हैं, किसका? सिंधु घाटी सभ्यता का, ठीक है। और पूछेगा कि लगभग कितने मतलब किस टाइम से जो है सबसे पहला नगर या फिर हड़प्पा जो है कब जो है सबसे पहला नगर जो खोजा गया था वो था हड़प्पा, ठीक है। और हड़प्पा कब से खोजना स्टार्ट हो गया था, तो वो लगभग 1921 से स्टार्ट हो, मतलब इस 1921 में जो है जो सबसे पहली सिटी मिल, मिली थी उसका नाम था हड़प्पा, ठीक है। तो इसीलिए जो है 1921 में चूँकि पहली सिटी का नाम हड़प्पा था, इसीलिए इसको हड़प्पन सिविलाइजेशन भी कहा जाता है, ठीक है। सरस्वती सिविलाइजेशन क्यों कहा जाता है, अगर सरस्वती की बात करें तो इंडस वैली जो इंडस रिवर था उसके नीचे माना जाता था कि सरस्वती नदी भी चल रही है, लेकिन नीचे विलुप्त हो गई है, इसीलिए जो है मतलब इसी के ऊपर था तो माना जाता था कि उस समय ऊपर रही होगी सरस्वती नदी, इसीलिए इसको कई लोग जो है सरस्वती सभ्यता या फिर सरस्वती सिविलाइजेशन भी इसका नाम रखते हैं, ठीक है। तो 1921 की हम बात कर रहे थे, 1921 में पहली सिटी डिस्कवर की गई थी हड़प्पा। और हड़प्पा अगर आपसे पूछता है कि किसने हड़प्पा को डिस्कवर किया था, तो आप जान लीजिएगा कि हड़प्पा डिस्कवर किया गया था आपके दयाराम साहनी द्वारा। तो सबसे पहली जो सिटी डिस्कवर की गई थी वो की गई थी आपके दयाराम साहनी द्वारा, और उस सिटी का नाम क्या था? हड़प्पा था, ठीक है। कब किया गया था? तो 1921 में किया गया था, ठीक है। इतनी बातें अगर आप लोग को क्लियर हैं तो अब हम देख लेते हैं कि हड़प्पन सिविलाइजेशन का जो है टाइम क्या जो है माना जाता है कि किस टाइम जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन एग्जिस्ट किया होगा। तो दोस्तों यहाँ पे भी कई सारे इतिहासकारों का अलग अलग अपना राय है, ठीक है। कई लोग अपना अलग अलग राय दिए, कुछ लोगों ने कहा कि पच्चीस सौ से पचास, पच्चीस सौ से उन्नीस सौ पचास या फिर सत्रह सौ पचास, ठीक है, बी सी, या फिर मतलब जैसे अलग अलग लोगों ने अलग अलग अनुमान लगाया। किसी का अनुमान अभी तक सही नहीं है, क्योंकि जो यहाँ की जो राइटिंग्स जो यहाँ से मिली हैं, राइटिंग्स तो मिली हैं लेकिन उनको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, ठीक है। इसीलिए यहाँ का जो एग्जैक्ट टाइम पीरियड है वो नहीं पता लगा पाया गया है अभी तक कि ये कब जो है ये सभ्यता आज से लगभग कितने साल पहले एग्जिस्ट की थी। बट जो हम आंसर लगाएंगे, क्वेश्चन तो पूछा जाएगा, ठीक है, तो आंसर हम जो लगाएंगे वो क्या लगाएंगे, ठीक है। तो हम जो आंसर लगाते हैं वो आपके जो है रेडियो कार्बन डेटिंग के अनुसार से लगाते हैं, और according to radio carbon dating आपका इसका जो, जो सर्वाधिक टाइम पीरियड या फिर सर्वाधिक मान्य जो टाइम पीरियड था वो था लगभग तेईस सौ पचास से लेकर के और सत्रह सौ पचास बी सी तक का, ठीक है। ये किसके अकॉर्डिंग था? बाई रेडियो कार्बन या फिर सी फोर्टी डेटिंग में लिख देता हूँ, ठीक है।
रेडियो कार्बन डेटिंग आप सभी को पता होगा क्या होता है। ये जो किसी भी चीज़ पे या फिर किसी भी फॉसिल्स पे आप कह सकते हैं, ठीक है, किसी भी फॉसिल्स पे जो कार्बन की मात्रा होती है, जो कार्बन का संख्या होता है, ठीक है, उसी के अनुसार से जो है उसके एज का पता लगा लिया जाता है और उसके अनुसार से जो एज का पता लगाया गया है, जो वस्तुएँ मिली हैं यहाँ से, उसका एज लगभग तेईस सौ पचास से सत्रह सौ पचास बीसी का लगाया गया है। यानी कि आज से लगभग तेईस सौ पचास यानी कि तेईस सौ पचास साल ये और इधर आपका चल रहा है 2020, तो 2020 साल ये, मतलब अगर दोनों को ऐड कर दिया जाए तो 2020 ये और 2350 ये, यानी कि 4370 साल पहले की बात हम जो है कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू अगर हम माने सी फोर्टी डेटिंग, ठीक है। वहीं कुछ और लोग थे जैसे जॉन मार्शल थे, ठीक है। जॉन मार्शल ने इसका जो टाइम पीरियड दिया है वो दिया है बत्तीस सौ पचास से सत्ताईस सौ पचास बीसी का, ठीक है। जॉन मार्शल ने माना है कि thirty two hundred fifty B C से ये लगभग रहा होगा twenty seven hundred fifty B C का, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछता है कि जॉन मार्शल के अनुसार से सिंधु घाटी सभ्यता का सर्वमान्य काल या फिर सबसे मतलब जो माना गया काल जो है वो क्या था। तो जॉन मार्शल ने माना था कि सत्रह सौ पचास बीसी से और सत्ताईस सौ पचास बीसी के बीच में ये सभ्यता रही होगी। वहीं दोस्तों हिस्टोरियन हुआ करते थे या फिर ये कहा जाए कि इतिहासकार हुआ करते थे जिनका नाम था अर्नेस्ट मैक मैके, ठीक है, इनका नाम था अर्नेस्ट मैके। इनके द्वारा दोस्तों जो इसका टाइम पीरियड दिया गया था वो दिया गया था अट्ठाईस सौ बीसी से पच्चीस सौ बीसी तक का, ठीक है। और हुआ करते थे कुछ लोग जैसे माधव स्वरूप वत्स हुआ करते थे, ठीक है। मैं सबको पहले नाम लिख देता हूँ, माधव स्वरूप वत्स हुआ करते थे, ठीक है। मार्टिन व्हीलर हुआ करते थे, ठीक है। और आखिरी में एक और हुआ करता था जो कि था फेयर सर्विस, मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, फेयर सर्विस, ठीक है। तो इतने काल जो है आज तक अभी तक पूछे गए हैं। हालांकि और भी लोग हैं जिन्होंने अलग-अलग इसका एज लगाया, बट हमको और लोगों का नहीं देखना है, इतने ही में से आपका क्वेश्चन आ जाएगा, इससे बाहर कहीं क्वेश्चन नहीं जाएगा और इतना आपको कोई बताता भी नहीं है, ये भी मेरी गारंटी है, ठीक है। तो माधव स्वरूप वत्स के द्वारा जो इसका जो टाइम पीरियड दिया गया था वो लगभग दिया गया था आपके पैंतीस सौ से सत्ताईस सौ बीसी का, ठीक है। पैंतीस सौ बीसी से सत्ताईस सौ बीसी का आपका जो है माधव स्वरूप वत्स ने दिया था। वहीं अगर मार्टिन व्हीलर की बात करें तो इन्होंने दिया था twenty five hundred B C to fifteen hundred B C का समय। और आखिरी में आता है फेयर सर्विस, और फेयर सर्विस ने जो दिया था समय वो था ट्वेंटी फाइव हंड्रेड बीसी से फिफ्टीन हंड्रेड बीसी, ठीक है। तो यहाँ पे फेयर सर्विस और मार्टिन व्हीलर का लगभग लगभग सेम था, ठीक है। तो ये आपके जो है समय है। लेकिन अगर आपसे जो है क्वेश्चन में केवल और केवल पूछता है कि सर मानिक समय क्या था या फिर सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेड टाइम कौन सा है, तो आपका ये वाला है जो कि सी फोर्टी डेटिंग से निकाला गया था, यानी कि तेईस सौ पचास से सत्रह सौ पचास बीसी के बीच का टाइम, ठीक है। बाकी का आपको इतना याद रखना है कि फेयर सर्विस के द्वारा सत्ताईस सौ पचास से पंद्रह सौ पंद्रह सौ बीसी, सी फोर्टी डेटिंग देख लिया आपने, जॉन मार्शल के द्वारा इतना, और जितने भी हैं अर्नेस्ट मैके, माधव स्वरूप वत्स और मार्टिन व्हीलर के द्वारा 2500 से 1500 बीसी, ठीक है। अब अगर इतनी बातें अगर आपको समझ में आ रही हो दोस्तों, तो अब हम देखते हैं कि कहाँ से कहाँ तक जो है ये सभ्यता फैली हुई थी, या फिर कहाँ से कहाँ तक अभी तक मतलब जितने खोज हुए हैं उसमें से कहाँ से कहाँ तक ये सभ्यता फैली हुई है, ठीक है। तो अगर आपको बात समझ में आए तो आए, नहीं तो एक ट्रिक है, मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ, उसी ट्रिक से जो है आप याद कर लेंगे, ठीक है। आपकी ट्रिक है, अगर आप इंग्लिश में पढ़ने वाले हैं तो आपकी ट्रिक होगी कि Naman's sweet dream was eating, ठीक है, ऐसे कुछ याद रख लीजिए, ठीक है। ट्रिक मैं लिख देता हूँ, ठीक, ट्रिक है, ठीक है। हम पर सबसे पहले बात कर रहे हैं अभी एक्सटेंट की, कि कहाँ से कहाँ तक ये सभ्यता फैली हुई थी, जैसे, ठीक है। तो उसमें एक ट्रिक आप याद रख लीजिए, क्या आप बोलेंगे, एक दो बार आप हमारे साथ बोलिए कि Naman's sweet dream, S D मैं लिख देता हूँ, ठीक है, वॉज ईटिंग, ठीक है। क्या है trick, Naman sweet dream was eating, Naman sweet dream was eating, ठीक है। अब इससे हम कैसे पता करेंगे, ठीक, तो आपकी चार दिशाएं होती हैं, ठीक है, कौन सी, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, ठीक है, चार दिशाएं होती हैं, ठीक। या फिर ऐसे देख लिया जाए कि नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट साउथ और वेस्ट, ठीक है। दोस्तों आपकी चार दिशाएं होती हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ठीक है। अब इसमें देखा जाए कि इससे कैसे हम देखेंगे, तो एन ए, एन ए से आपका हो जाएगा क्या, नॉर्थ, एन ए से हो गया नॉर्थ, ठीक है। एस से क्या हो गया, साउथ हो गया, ठीक है। डब्ल्यू से क्या हो गया, वेस्ट हो गया, और ई से क्या हो गया, ईस्ट हो गया, ठीक है। क्या है ट्रिक, क्या है, Naman sweet dream was eating, ठीक है। नॉर्थ साउथ वेस्ट और ईस्ट हो गया। अब हमको देखना है कि नॉर्थ में कहाँ तक था, तो नॉर्थ में आपका था एम ए एन से क्या हो जाएगा, मांडा हो जाएगा, ठीक है, मांडा, एम ए एन से मांडा हो जाएगा, यानी कि नॉर्थ में कहाँ तक था ये, मांडा तक था, ठीक है, नॉर्थ में मांडा तक था, ठीक। वहीं बात करें अगर कि साउथ में कहाँ तक था, तो साउथ डी से क्या हो जाएगा, डी से हो जाएगा आपका दायमाबाद, ठीक है, क्या हो जाएगा, दायमाबाद, ठीक है। वहीं अगर बात करें वॉज या फिर वेस्ट में कहाँ तक था, तो डब्ल्यू ए एस, एस से क्या हो जाएगा आपका, सुतका गेंडोर, ठीक है, सुतका गेंडोर, ठीक है। अगर आखिरी में बात करें ईटिंग, ई ईटिंग से क्या हो जाएगा दोस्तों, दोस्तों अगर ईटिंग यानी कि आखिरी में बात करें कि आखिरी में ई मतलब ईस्ट में कहाँ तक था, तो आप ई और ए को आपको मेन देखना है, ठीक है। ए यानी कि ए से आपका हो जाएगा आलमगीरपुर, क्या हो जाएगा, आलम, आलमगीरपुर। और आलमगीरपुर आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आलमगीरपुर आपका यूपी में है और हम लोग जो है सभी यूपी का एग्जाम अक्सर दिया करते हैं, तो वहाँ से आपके क्वेश्चन आएगा कि आलमगीरपुर यूपी में किस जगह था, ठीक है। तो आलमगीरपुर यूपी में भी मेरठ के पास है, याद रखिएगा, ठीक है। जो प्रेजेंट टाइम का मेरठ है उसके पास आपका आलमगीरपुर पड़ता है। तो इतनी बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो Naman sweet dream was eating, north का क्या हो जाएगा, मांडा, ठीक है, साउथ का दायमाबाद, ठीक है, वेस्ट का सुतका गेंडोर, और ईटिंग ई, ई, ई से आपका हो गया ईस्ट और ए से हो गया आलमगीरपुर जो कि मेरठ यूपी का हिस्सा है, ठीक है। मांडा आपका पड़ता है जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर में। वहीं दोस्तों अगर बात करें दायमाबाद की, तो दायमाबाद आपका पड़ता है महाराष्ट्र में, ठीक है, महाराष्ट्र में पड़ेगा। सुतका गंडोर की बात करें दोस्तों तो ये बलूचिस्तान का हिस्सा है, ठीक है, जो कि इस समय पीओके में है, तो इसमें यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि ये पीओके का हिस्सा है सुतका गंडोर, ठीक है। अब बात करता है, आपसे पूछता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का साइज़ क्या था, ठीक है। तो साइज़ की अगर बात करें तो आप सभी लोग जानते हैं कि इंडिया का ये जो नक्शा है इस टाइप से, ठीक है, इंडिया का कुछ, अ, कुछ मान लीजिए ऐसे कुछ इस टाइप से ऐसे नक्शा है ना, ठीक है, इंडिया का नक्शा कुछ इस टाइप से, मतलब ऐसे जो भी है, ठीक है, तो आप बना नहीं पा रहे हैं, इस टाइप से है। तो आप ऊपर का जानते हैं ये होता है नॉर्थ, ये होता है ईस्ट, ये होता है आपका साउथ और ये होता है वेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए नॉर्थ मांडा यहाँ पे आएगा, ठीक है, जम्मू कश्मीर में इस जगह कुछ है, ठीक। दायमाबाद की बात करें तो महाराष्ट्र आपका इधर कुछ है, ठीक है, ये दायमाबाद आपका लगभग होगा, ठीक है। उसके बाद आलमगीरपुर यहाँ पे लगभग यूपी आपका आलमगीरपुर यहाँ पे होगा, और ये जो आपका सुतका गंडोर है जो पाकिस्तान पीओके के पास है वो कुछ यहाँ पे था, ठीक है, पीओके आपका यहाँ पे था। तो ये कुल मिलाकर के देखिए इसकी शेप कैसे है, कुछ इस टाइप का शेप है इसका, ठीक है, यानी कि कुछ इस टाइप से इसका शेप बन रहा है, ठीक है। और ट्रायंगुलर शेप नहीं बल्कि जो है आप कह सकते हैं इसको कि, अ, इसको नाम जो आता है वो चतुष्कोणी आता है, क्योंकि एक यहाँ है, एक यहाँ है और बीच में एक ये आता है और एक एक आता है, तो कुछ इस टाइप से है। तो आप इसको चतुष्कोणी कहेंगे या फिर ट्रायंगुलर शेप ना कह करके आप इसको, अ, कुछ पैरेललोग्राम टाइप में आप कह सकते हैं, ठीक है। तो इस टाइप का इसका कुछ शेप है, ठीक है। पैरेललोग्राम नहीं कहेंगे बल्कि, अ, इसको कहा जाता है क्वाड्रिलेटरल, ठीक है। तो इसका कुछ क्वाड्रिलेटरल शेप है, किसका, अ, सिंधु घाटी सभ्यता का। तो आशा करते हैं आपको ये समझ में आया होगा, नमन स्वीट ड्रीम वॉज ईटिंग आपको समझ में आया होगा। इससे आप बना लेंगे नॉर्थ में मांडा, साउथ में दायमाबाद, डब्ल्यू वेस्ट में जो है सुतका गंडोर और ईस्ट में आपका आलमगीरपुर, ठीक है। इतनी बात अगर आपको समझ में आ रही है दोस्तों तो हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगर आपको इतनी बातें समझ में आ रही हैं तो आपसे पूछता है कि अभी तक जो है कुल मिला के कितनी सिटीज़ या फिर कितने शहर अभी तक जो है डिस्कवर किए गए हैं। तो आप ध्यान रखिएगा अभी तक जो कुल शहर डिस्कवर किए गए हैं उनकी संख्या लगभग 1500 प्लस है, ठीक है, जिसमें से लगभग 1100 प्लस जो है वो बड़े बड़े शहर हैं, ठीक है। बिगर सिटीज़ की बात करें तो, अ, लगभग जो है 1100 प्लस है, जिसमें से इंपॉर्टेंट सिटीज़ आपके केवल और केवल 1052 है, ठीक है। इंपॉर्टेंट सिटीज़ या फिर मेन सिटीज़ की बात करें, ठीक है, तो मेन सिटीज़ आपके, अ, 1052 है, ठीक है। Fifteen hundred, fifteen hundred plus cities अभी तक डिस्कवर की गई हैं, 1100 प्लस जो है जिसमें से बड़ी सिटीज़ थी, और इंपॉर्टेंट या फिर मेन सिटी केवल और केवल आपकी 1000 की जो है कितने शहर लगभग अभी तक डिस्कवर कर लिए गए हैं। तो मैंने आपको बता दिया था कि कुल मिलाकर के 1500 शहर आपके डिस्कवर अभी तक हुए हैं, जिनमें से 1100 आपके जो है मुख्य है या फिर बड़े सिटीज़ हैं, ठीक है, और जिनमें से हमको केवल और केवल 1052 जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है उसको हमको जानना है। अगर आपसे पूछता है कि जो मुख्य शहर है उनकी संख्या कितनी है तो 1052 है, ठीक है। सबसे ज़्यादा शहर किस सिटी में या फिर प्रेजेंट टाइम में किस स्टेट में सबसे ज़्यादा शहर पाए गए हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा क्या, गुजरात होगा, ठीक है। ये सब इतनी सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अब दोस्तों आपको देखना है ये जो सिंधु घाटी सभ्यता था इसका विस्तार तो हमने देख लिया था, लेकिन आपसे क्वेश्चन पूछता है कि किस किस देशों में था। तो दोस्तों ये सिंधु घाटी सभ्यता आपके तीन देशों में हुआ करता था बेसिकली, ठीक है। पहला आपका देश है आपका भारत, दूसरा है आपका पाकिस्तान और तीसरा है अफगानिस्तान, ठीक है। तो उल्टा हम इसको लिखना शुरू करते हैं, अफगानिस्तान, ठीक है, उसके बाद पाकिस्तान और आखिरी में है इंडिया, ठीक है। तो इंडिया में कितने सारे थे? इंडिया में तो कई थे, ठीक है। इंडिया में जैसे आपको जैसे इस ये मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कहाँ पे जो है कौन सी सिटीज़ थी, तो आप हेडिंग डाल लीजिएगा कि cities in various states at present, ठीक है। मतलब अभी टाइप के जो अभी जो है प्रेजेंट टाइम में जो स्टेट्स हैं उन स्टेट्स में जो है जो मतलब जो सिंधु घाटी सभ्यता के कौन कौन से नगर जो है किस स्टेट्स में पाए गए हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो अफगानिस्तान से आपको केवल और केवल दो नाम याद रखने हैं, यहीं से आपका क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। पहला है सुतका घोई, ठीक है, सुतका घोई, और दूसरा है मंडी गाक। कौन है? मंडी गाक, ठीक है। दो शहर के नाम आपको याद रखने हैं, सुतका घोई और मंडी गाक। पाकिस्तान में बात करें तो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है, जैसे हड़प्पा, ठीक है। हड़प्पा आपका दोस्तों जान लीजिएगा कि जो सबसे पहला नगर जो खोजा गया था वो ही क्या कौन सा था? हड़प्पा था। और हड़प्पा किसके द्वारा खोजा गया था ये आपसे पूछता है, तो ये खोजा गया था दयाराम साहनी द्वारा। किसके द्वारा? दयाराम साहनी द्वारा ये हड़प्पा आपकी खोजी गई थी, ठीक है। हड़प्पा, फिर मोहनजोदड़ो, ठीक है, मोहनजोदड़ो, फिर चंदहुदड़ो, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चंदहुदड़ो, मेहरगढ़ आप याद रख लीजिए एक और, ठीक है, मेहरगढ़, ठीक है। बस इतना अगर आपको याद है तो इतने में आपका काम चल जाएगा, ठीक है। अच्छा चलिए एक और याद कर लीजिए, मेहरगढ़ के बाद एक और सुतका गेंडोर भी याद कर रख लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है। सुतका गेंडोर भी आप याद रख लीजिए, ठीक है। अब अगर बात किया जाए दोस्तों कि इंडिया में कौन-कौन से थे, तो इंडिया में आपको दो तीन स्टेट्स के नाम याद रखने हैं, जैसे पंजाब में कौन-कौन सा था, फिर आपके हरियाणा में कौन-कौन सा था, ठीक है। पंजाब में, हरियाणा में, पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, फिर आपको ध्यान रखना है राजस्थान में, राजस्थान हो गया, फिर आपको ध्यान रखना है गुजरात में, ठीक है। पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, और एक और याद रख लीजिए जम्मू और कश्मीर में, ठीक है। अगर बात किया जाए जम्मू और कश्मीर में, तो जम्मू और कश्मीर से केवल और केवल आपको एक शहर का नाम याद रखना है, जिस शहर का नाम है आपको मैंने बता दिया है ऑलरेडी, मांडा, ठीक है। मांडा को बस आप ध्यान रख लीजिएगा, जम्मू कश्मीर से एक ही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मांडा जो है कहाँ पाया गया है, तो मांडा आपका कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में है, ठीक है। वहीं अगर दोस्तों बात करता है कि गुजरात में कौन-कौन से नगर हैं, तो गुजरात से आपको दो याद रखना है, कौन सा? पहला है लोथल और दूसरा है आपका सुतकोटडा, याद रख लीजिएगा, ठीक है, सुतकोटडा, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे जो है दोनों में कन्फ्यूजन है। सुतका गेंडोर जो है आपका पंजाब में है, पीओके का हिस्सा, और गुजरात में आपका सुतकोटड़ा है। सुतकोटड़ा और सुतका गेंडोर। सुतका गेंडोर कहाँ है? तो पाकिस्तान में है, और गुजरात में क्या है? सुतकोटड़ा है, ठीक है। थोड़ा सा नाम अजीब है, दोनों का सेम है, तो इसलिए कन्फ्यूजन हो जाता है, ठीक है। गुजरात में सुतकोटड़ा और पाकिस्तान में कौन सा है? सुतका गेंडोर, ठीक है। और अगर बोला जाए कि आपको गुजरात से क्या याद रखना है, तो एक और याद रख लीजिए, गुजरात में आपका रंगपुर भी था, ठीक है। रंगपुर भी इम्पोर्टेंट है, गुजरात में आपका रंगपुर था, ठीक है। ये तीन अगर आप ध्यान रख लेते हैं तो बस इससे ज़्यादा नहीं आने वाला है, ठीक है। राजस्थान की बात करें दोस्तों तो राजस्थान से बस एक आप ध्यान रख लीजिए, काली बग्गन, ठीक है, काली बग्गन, ठीक है। काली बग्गन का क्या मतलब है दोस्तों? काली का मतलब होता है, आप जानते हैं, ठीक है, काली बग्गन, काली मतलब होता है ब्लैक और बग्गन मतलब होता है चूड़ियाँ। मतलब यहाँ से आपकी जो है आ, काले रंग की चूड़ियाँ या फिर ब्लैक बैंगल्स मिले हैं, इसलिए इसका नाम काली बग्गन पड़ गया है, ठीक है। और भी कई सारी चीज़ें मिली हैं, जैसे आपसे पूछेगा ऊँट की हड्डियाँ कहाँ से मिली हैं, उसका भी आंसर आपका जो है आ, काली बग्गन ही होता है। और कई सारे क्वेश्चन कौन क्या क्या यहाँ से मिले हैं अभी हम डिस्कस करते हैं, ठीक है, ठीक। तो आपके राजस्थान से, राजस्थान में आपको बस एक ही नाम याद रखना है जो कि है काली बग्गन, ठीक है। बात करें पंजाब की, पंजाब से आपको याद रखना है रोपड़, ठीक है। क्या याद रख लेना है? रोपड़। रोपड़ को ही हम रूपनगर भी कहते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा, रोपड़ को ही हम रूपनगर भी कहते हैं, ठीक है। रोपड़ या फिर रूपनगर एक ही जगह का नाम है, ठीक है। और आपको बाड़ा याद रख लेना है, रोपड़, बाड़ा और सुघोई, सुघोल, ठीक है। रोपड़, बाड़ा और सुघोल, ठीक है। तीन नगर के नाम अगर आप याद रख लेते हैं पंजाब से तो इतना आपके लिए सफिशिएंट है। और लास्ट में आपका जो आता है वो है हरियाणा। हरियाणा से आपको बनावली याद रखना है, ठीक है, बनावली, बनावली, उसके बाद राखी गढ़ी, राखी, बनावली हो गया, राखी गढ़ी हो गया, कुनैल हो गया और हिसार हो गया, ठीक है, कुनैल और हिसार, ठीक है। हरियाणा से बनावली, राखीगढ़ी, कुनैल और हिसार, इतने शहर के नाम अगर, इतने नगर के नाम अगर आप सिंधु घाटी सभ्यता से याद रख लेते हैं तो बस इससे ज़्यादा क्वेश्चन आपका कहीं भी नहीं जाना है, इससे बाहर आएगा ही नहीं, ठीक है। अफगानिस्तान से सुतकागोई और मंडीगाक, पाकिस्तान में हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चंदहुदड़ो, ठीक है, और मोहनजोदारो और सुतका गेंडोर, जिसमें से हड़प्पा आपका डिस्कवर किया गया था दयाराम साहनी द्वारा। सबसे पहला नगर, first city discovered was this Harappa only, ठीक है। सबसे पहला जो शहर डिस्कवर हुआ था वो था कौन सा? हड़प्पा ही था, ठीक है। पंजाब से बात करें तो रोपड़, रूपनगर, उसके बाद आपका बाड़ा, सुघोल, ये सब पंजाब में था। हरियाणा से बात किया जाए अगर कि हरियाणा में कौन कौन से शहर थे तो हरियाणा में आपके थे बनावली, राखीगढ़ी, कुनैल, हिसार, ठीक है। राजस्थान से केवल और केवल एक जो कि है आपका कालीबंगन, ठीक है। गुजरात से आपको लोथल याद रखना है सबसे मेन, और लोथल जो है आपका पोर्ट था, पोर्ट यानी कि आप कह सकते एक बंदरगाह था, ठीक है। उसके बाद सुतका गेंडोर था, सुतका गेंडोर के बाद रंगपुर, ये सब सारे जो है आपके गुजरात में पाए गए हैं। जम्मू और कश्मीर में बस एक याद रखना है आपको, मांडा, और बस यहीं से आपका जो है क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं कि कौन से सामान कहाँ से मिले हैं, ठीक है। और कौन से सामान याद करने से पहले हम पहले ये देख लेते हैं कि कौन से नगर किसके द्वारा खोजे गए हैं, ठीक है। कौन से नगर किसके द्वारा खोजे गए हैं, ठीक है। Cities and discoverer, cities and their discoverer, ठीक है। आ, सबसे पहला आपका पूछेगा हड़प्पा, हड़प्पा, फिर मोहनजोदारो, हड़प्पा हो गया, मोहनजोदारो हो गया। उसके बाद आपका जो क्वेश्चन आता है वो आता है लोथल, ठीक है। लोथल, लोथल कहाँ पाया गया था? फिर चंद्रहुद्रो, चंद्रहुद्रो, लो, हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, लोथल, चंद्रहुद्रो। उसके बाद आपको रंगपुर याद रखना है, रंगपुर। और चूंकि हम लोग यूपी में हैं तो यूपी का हमको आलमगीरपुर ध्यान रखना है, ठीक है, आलमगीरपुर, ठीक। इतना अगर आप ध्यान रख लेते हैं तो बस आपका पेपर इतने में हो जाएगा। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, चंदहुदड़ो, रंगपुर और आलमगीरपुर, इतने को अगर आप याद रख लेते हैं तो आपका पेपर हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं अगर हड़प्पा की, तो मैंने पचास बार आपको बता दिया हड़प्पा आपका कहाँ पे है। हड़प्पा किसके द्वारा खोजा गया था, तो हड़प्पा आपके खोजा गया था दयाराम साहनी द्वारा, ठीक है, दयाराम साहनी द्वारा, ठीक है, दयाराम साहनी द्वारा हड़प्पा खोजा गया था, दयाराम साहनी द्वारा, ठीक है। बात करते हैं मोहनजोदड़ो की, तो थोड़ा सा ट्रिक से अगर समझा जाए, मोहनजोदड़ो देखिए यहाँ पे आ रहा है जोरदार या फिर जोदड़ो है, ठीक है, आप ऐसे बना सकते हैं जोरदार, ठीक है। जोरदार कौन होगा? जो किसी ना किसी चीज़ को रखा होगा, पैसों पैसे रुपयों को रखा होगा, वो क्या होगा? जोरदार होगा, जोरदार माना जाएगा उसको, ठीक है। तो जो पैसे को रखा होगा वो जोरदार होगा, तो रखा होगा, रखा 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 से क्या बनेगा? राखल दास बनर्जी, ठीक है। जोरदार कौन होगा? जो किसी चीज़ को रखा होगा, रखने से क्या बनेगा? रखे से रखा रखा रखा, राखल दास बनर्जी, क्या बनेगा? राखल दास बनर्जी, ठीक है, राखल दास बनर्जी। बात करते हैं लोथल, लोथल किसके द्वारा खोजा जाएगा? तो लोथल और रंगपुर ये दोनों जो है एक ही लोग के द्वारा खोजा गया था। लोथल और रंगपुर दोनों जो है आपके रंगनाथ राव द्वारा खोजा गया था, ठीक है। लोथल और रंगपुर आप याद रख लीजिएगा, लेफ्ट राइट करके याद रख लीजिए, एल आर, एल से हो गया लेफ्ट, आर से हो गया राइट, लेफ्ट राइट, ठीक है। एल और आर दोनों एक लोग के द्वारा खोजा गया था। कौन? रंगपुर, आर से रंगपुर, आर से रंगनाथ राव। कौन? आर से रंगपुर, आर से रंगनाथ राव, ठीक है। किसके द्वारा खोजा गया था? रंगनाथ राव द्वारा, ठीक है।
फिर से एक बार रिवाइज करते चलते हैं। हड़प्पा खोजा गया था आपके दयाराम साहनी द्वारा। मोहनजोदड़ो जोरदार, जोरदार से क्या हो गया, जोरदार कौन होगा, जो पैसे रुपए को रखा होगा, राखलदास बनर्जी, ठीक है। लोथल लेफ्ट और राइट रंगपुर, ठीक है, ये दोनों एक लोग के द्वारा खोजे जाएंगे जिनका नाम था रंगनाथ राव। आर से रंगपुर, आर से रंगनाथ राव, ठीक है। चंद्रहुदड़ो की बात करते हैं दोस्तों, चंद्रहुदड़ो, ठीक है, थोड़ा सा नाम से समझिए, ठीक। सबसे पहले अगर आप ऐसे देखिए कि चंद्र, चंद्र, चंद्र के समान मुख किसका बोला जाता है? हाँ, केवल एक का बोला जाता है, किसका? चंद्र के समान मुख किसका था? कृष्ण भगवान का था। और कृष्ण भगवान का ही दूसरा नाम है आपका, क्या नाम है? कृष्ण भगवान का ही एक गोपाल, ठीक है। कृष्ण का एक और नाम क्या है? गोपाल है, ठीक है। तो चंद्र हुदड़ो की खोज कौन करेगा? गोपाल मंजुमदार, ठीक है। चंद्रहुदड़ो की खोज कौन करेगा? गोपाल मंजुमदार करेंगे। कौन करेगा चंद्रहुदड़ो की खोज? गोपाल मंजुमदार करेंगे, ठीक है। आखिरी में आता है आलमगीरपुर। आलमगीर का थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है और आपको याद रख लेना, चूँकि आप कहाँ पर हैं, इन यहाँ पे यूपी में रह रहे हैं, इसलिए आपको याद रखना है। आलमगीरपुर खोजा गया था यज्ञदत्त शर्मा द्वारा। किसके द्वारा? यज्ञदत्त शर्मा द्वारा, ठीक है। आलमगीरपुर याद रख लीजिए, यज्ञदत्त शर्मा द्वारा, ठीक है। हमारे उत्तर प्रदेश में यज्ञ वज्ञ ज़्यादा होते हैं, ठीक है। ये हमारी जो जन्मस्थली है, ठीक है, ये केवल हमारी ही जन्मस्थली नहीं है बल्कि राम और कृष्ण की भी जन्मस्थली है, इसलिए हमारे यहाँ यज्ञ पूजा पाठ ज़्यादा माने जाते हैं, इसलिए आलमगीरपुर यज्ञदत्त शर्मा याद रख लीजिए, ठीक है। यज्ञ ज़्यादा होता है कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में, ठीक। आलमगीरपुर कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में किस जगह? मेरठ के इलाके में है, ठीक है। तो आलमगीरपुर कौन खोजा था? यज्ञदत्त शर्मा खोजे थे, ठीक है। तो ये दोस्तों मैंने आपको ट्रिक के माध्यम से बता दिया कि कौन किसके जो है, कौन सिटीज़ के कौन डिस्कवरर थे, इतना ही आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। अब आपसे एक और पूछता है कि कौन से शहर, कौन से शहर किस नदी के किनारे बसे हुए थे, ठीक है। ये सब जितने भी क्वेश्चन हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, सारे यहीं से क्वेश्चन आने हैं, ठीक है। आपसे पूछेगा कि कौन से शहर किस नदी के किनारे बसे हुए थे, जैसे आपसे पूछेगा हड़प्पा किस नदी के किनारे बसा था, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछेगा कि मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे बसा था। तो इसके लिए भी आप एक ट्रिक याद रख लीजिए, ठीक है। एक मैं आपको ट्रिक बता दे रहा हूँ, ट्रिक क्या है? H A R A M I K I C I, ठीक है। क्या है? एच ए आर ए, या फिर अगर थोड़ा सा इसको जोड़ करके बोला जाए तो थोड़ा सा फनी है, हरा मी की सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हरा, हरा मी की सी। क्या होगा? हरा मी की सी, ठीक है। तो अगर जोड़ के बोला जाए तो हरा मी की सी, ठीक है। ट्रिक याद रख लीजिए। मैं आपको बताने जा रहा हूँ cities and their cities at the bank of river, मतलब किस बैंक के, मतलब किस रिवर के बैंक पे कौन सी सिटी थी, ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। Cities on the rivers bank, ठीक है, मतलब किस नदी के किनारे कौन सी सिटीज़ थी। तो आपकी एक ट्रिक है, इसी ट्रिक के माध्यम से आप जितना याद कर लेंगे बस उतना ही आपका पूछा जाएगा। ट्रिक क्या है दोस्तों, हरा मी एम आई, ठीक है, के आई सी आई, ठीक है, हरा मी की सी, ठीक है। हरा एच एस से क्या हो जाएगा, एच एस से आपका हो जाएगा हड़प्पा, क्या हो जाएगा हड़प्पा। आर ए से क्या हो जाएगा रावी नदी, ठीक है। हड़प्पा किस नदी के किनारे बसा है, तो रावी नदी के किनारे बसा है। हड़प्पा किस नदी के किनारे है, रावी नदी के किनारे है। हरा मी की सी, एम से हो जाएगा मोहनजोदड़ो, ठीक है, मोहनजोदड़ो, ठीक है। के से आपका हो जाएगा कालीबंगन, क्या हो जाएगा कालीबंगन, और सी से हो जाएगा चंद्रहुद्रो, ठीक है। हरा मी की सी, एच एच ए से हो जाएगा हड़प्पा, एम आई से हो जाएगा मोहनजोदड़ो, के से हो जाएगा, एम आई से नहीं बल्कि केवल और केवल एम से होगा मोहनजोदड़ो, के से होगा कालीबंगन, सी से होगा चंद्रहुद्रो, ठीक है। आई जहाँ जहाँ भी है सबका मतलब है इंडस, मतलब सिंधु नदी, ठीक है। मतलब ये जितने भी थे, मोहनजोदड़ो भी सिंधु नदी के किनारे था, कालीबंगन भी सिंधु नदी या फिर इंडस नदी के किनारे था, और चंद्रहुद्रो भी आपके इंडस नदी के ही किनारे बसा हुआ था, ठीक है। तो बस आपको इतना याद रख लेना, ट्रिक क्या है, हरा मी की सी, ठीक है। और इससे आपको जो है हमको लगता है याद हो गया होगा, सभी लोग को याद हो गया होगा कि कौन से शहर जो है किस नदी के किनारे बसे हुए थे, ठीक है। एक बस है हड़प्पा जो है रवि नदी के किनारे, रावी नदी के किनारे, बाकी सब इंडस नदी के किनारे, ठीक है। अगर आपको इतनी बातें क्लियर हो गई, समझ में आ गई, तो अब आगे चलते हैं और देखते हैं कि कौन से सिटी से, कौन से नगर से कौन सी वस्तुएं प्राप्त हुई थी। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों आर्टिकल्स इन द सिटीज, मतलब किस कौन से शहर में कौन से आर्टिकल्स मतलब पाए गए थे, articles found in the city ऐसे कर लेते हैं, ठीक है, फाउंड इन वेरियस सिटीज़, ठीक है। मतलब कौन से शहर में कौन से सामान जो है, कौन से आर्टिकल, कौन सी वस्तुएं किस जगह से प्राप्त हुई थी, ठीक है। तो अब आप चलिए, इसमें भी आपको मैट्रिक बता दूंगा हालांकि, बट थोड़ा सा पहले देख लेते हैं। जैसे कालीबंगन से, कालीबंगन से क्या क्या मिला था सबसे पहले, ठीक है। उसके बाद सुतका गेंडोर से क्या क्या मिला था, सुतका गेंडोर से क्या क्या मिला था, ठीक है। कालीबंगन हो गया, सुतका गेंडोर हो गया। कुनैल से क्या क्या मिला था, कुनैल से क्या क्या मिला था और उसके बाद हड़प्पा से क्या क्या मिला था, ठीक है, हड़प्पा से क्या क्या मिला था, ठीक है। सबसे बात, सबसे पहले बात करते हैं आपके काली बग्गन की। तो काली बग्गन, काली से होता है क्या, काला, और बग्गन से होता है चूड़ियाँ। मतलब काली चूड़ियाँ कहाँ से मिली थी अगर आपसे पूछता है तो काली चूड़ियाँ आपके मिली थी कहाँ से, और कहीं से नहीं बल्कि काली बग्गन से ही, ठीक है। काली बग्गन का नाम ही होता है क्या, काली काली चूड़ियाँ, ठीक है। तो यहाँ से जो है ब्लैक बैंगल्स मिले थे, ठीक है। क्या मिला था, ब्लैक बैंगल। ब्लैक बैंगल कहाँ से मिले थे आपसे पूछेगा तो काली बग्गन से मिले थे, ठीक है। और क्या यहाँ से मिला था, यहाँ से जूते हुए खेत मिले थे या फिर कल्टीवेटेड लैंड मिले थे, ठीक है। कल्टीवेटेड लैंड या फिर जूते हुए खेत, जो खेत जो है क्या हुआ था, जो जोता हुआ था वो भी यहीं से मिला था, ठीक है। और क्या मिला था, सजे हुए ईंटें मिले थे, डेकोरेटेड, डेकोरेटेड ब्रिक्स, ठीक है। सजे हुए ईंटें कहाँ से मिले थे, काली बग्गन से ही मिले थे, ठीक है। काली बग्गन से क्या क्या मिला था आपका, तो आ, काली चूड़ियाँ, जूते हुए खेत और ये आपके डेकोरेटेड ब्रिक्स। और भी एक चीज़ मिला था जिसको हम कहते हैं ऊँट की हड्डियाँ, ठीक है। तो लिख देते हैं यहाँ पे कैमल्स, ठीक है, स्केल्टन कह लीजिए या फिर बोन्स कह लीजिए, ठीक है। ऊँट की हड्डियाँ कहाँ से प्राप्त हुई थी, ये अक्सर आपसे क्वेश्चन पूछा गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सब जितना ही बता रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कैमल्स की मतलब कैमल का बोन कहाँ से या फिर ऊँट की हड्डियाँ कहाँ से प्राप्त हुई थी, तो आपके प्राप्त हुई थी वो और कहीं से नहीं बल्कि काली बग्गन से ही, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों सुतका गेंडोर से क्या क्या मिला था। तो सुतका, सुत, सुत मतलब होता है, आप अगर हिंदी में पढ़े होंगे तो सुत का मतलब होता है घोड़ा, सुत का मतलब होता है घोड़ा और गेंडोर का मतलब होता है हड्डी, ठीक है। तो सुतका गेंडोर से सबसे पहले क्या प्राप्त हुआ था, घोड़े की हड्डियाँ या फिर हॉर्स बोन, ठीक है, हॉर्स बोन, ठीक है। तो सुतका गेंडोर से प्राप्त हुए थे आपके घोड़े की हड्डियाँ। और चूँकि घोड़े की हड्डियाँ प्राप्त हुई थी, घोड़े मतलब यहाँ पे थे, तो घोड़ों की जब कब्र बनाई जाएगी, घोड़े जब मर जाएंगे और घोड़ों की कब्र बनाई जाएगी, तो घोड़े के चार पैर होते हैं, जैसे मान लीजिए इस टाइप से, ठीक है, ऐसे घोड़ा होता है, मान लीजिए घोड़ा है, ठीक है। अब इसको जब लेटाया जाएगा तो इसको लेटाने के लिए ऐसे अंडाकार शेप का जो कब्र बनाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या मिला था, अंडाकार शेप के कब्र मिले थे, या फिर लिख देते हैं ओवल ग्रेवयार्ड मिले थे या फिर कब्र मिले थे, ठीक है। ओवल ग्रेवयार्ड से यहाँ से मिले थे, ठीक है। कहाँ से, सुतका गेंडोर से। क्या क्या, घोड़े की हड्डी और ओवल कब्र या फिर आपके जो है ओवल अंडाकार आकार के आपके कब्र मिले थे। कहाँ से, सुतका गेंडोर से। कुनैल से कौन कौन सी चीज़ें मिली थी, कुनैल से आपको बस एक ही याद रखना है, चांदी का मुकुट मिला था, ठीक है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चांदी का मुकुट या फिर हम कह सकते हैं चांदी के मुकुट को अगर हम इंग्लिश में कहें तो क्या कहेंगे, आ, हम कहेंगे सिल्वर क्राउन, ठीक है, सिल्वर क्राउन। कुनैल से आपको क्या मिला था? सिल, सोने आ, सिल्वर क्राउन या फिर आ, किसका मुकुट? चांदी का मुकुट मिला था। कहाँ से? कुनैल से। ठीक है, अब बात करते हैं आखिरी है हमारा जो हड़प्पा। सबसे पहला नगर यही डिस्कवर किया गया था हड़प्पा। किसके द्वारा? दयाराम साहनी द्वारा। और हड़प्पा हड़प्पा को ये क्वेश्चन और पूछता है कि हड़प्पा को जो है वो वेदों में क्या कहा गया है। ठीक है, वेदों में हड़प्पा को क्या कहा गया, ये क्वेश्चन आपसे पूछता है। तो वेदों में हड़प्पा को कहा गया है हरि यूपिया। क्या कहा गया है? हरि यूपिया। ध्यान रखिएगा, वेदों में हड़प्पा को कहा गया है हरि यूपिया। ठीक है, हड़प्पा से बहुत सारे सामग्री मिले थे, जैसे शंख से बना बैल। ठीक है, क्या मिला था? शंख से बना बैल, शंख का बैल लिख देते हैं। ठीक है, शंख का बैल। ठीक है, स्वास्तिक का चिन्ह मिला था। ठीक है, स्वास्तिक का चिन्ह मिला था, स्वास्तिक का जो मार्क था वो भी यहीं से मिला था। फिर आपको आर थर्टी सेवन कब्र मिली थी। ठीक है, आर थर्टी सेवन कब्र भी कहाँ से मिली थी? हड़प्पा से ही मिली थी। और एक और चीज़ मिली थी जिसको हम कहते हैं मातृ देवी की मूर्ति। मातृ देवी की मूर्ति या फिर क्या कहिए, आइडियल ऑफ मदर गॉडेस। ठीक है, यानी कि मातृ देवी की मूर्ति भी कहीं से कहाँ से प्राप्त हुई थी? हड़प्पा से ही प्राप्त हुई थी। तो लिख देते हैं आइडियल, ठीक है, ऑफ मदर गॉडेस। ठीक है, गॉडेस कहाँ से मिला था? हड़प्पा से मिला था। तो हड़प्पा को जो है आपके उसमें क्या कहता है, जो वेद है, वेदों में क्या कहा गया, हरियूपिया कहा गया है। क्या क्या प्राप्त हुआ है यहाँ से? शंख के बैल, स्वास्तिक का चिन्ह। अच्छा, यहाँ से एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट बन गया कि आपसे पूछता है कि स्वास्तिक का चिन्ह किस सभ्यता की देन है, किस काल की देन है। ठीक है, स्वास्तिक का चिन्ह किस काल की देन है, तो आपका आंसर हो जाएगा स्वास्तिक का चिन्ह आपके इंडस वैली सिविलाइजेशन या फिर सिंधु घाटी सभ्यता काल की देन है। समझ में आ रहा है इतनी बात? ठीक है, स्वास्तिक का चिन्ह आपके आपके सिंधु घाटी सभ्यता समय की देन है। ठीक है, और आपके जो है मदर गॉडेस मिली थी, यानी कि मदर गॉडेस की मूर्ति, यानी कि जो आपके मातृ देवी की मूर्ति मिली थी। आर थर्टी सेवन कब्र, ये क्या चीज़ है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, आर थर्टी सेवन कब्र आपके लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि आपको ये परेशान करेगा कि ये क्या चीज़ है। ठीक है, आर मतलब दोस्तों क्या हुआ था कि ये जो सिंधु घाटी सभ्यता में ये जो हड़प्पा के पास जो कब्र मिली थी, तो कुछ कब्रों का जो शेप था वो आर ऐसे आर टाइप में बना हुआ था, और इसके किनारे किनारे लगभग सैंतीस जो है सैंतीस लोगों के कब्र बनाए गए थे। इस टाइप से सैंतीस लोगों को लिटाया गया था। ठीक है, तो इस टाइप का कुछ कब्र जो है मिला था। तो शेप क्या था, आर था, और सैंतीस लोग को लिटाया गया था, इसलिए इसका नाम रख दिया गया आर थर्टी सेवन कब्र। तो इतने चीज़ें जो हैं आपके कहाँ से मिली थी, तो इंड, मतलब इंडस वैली सिविलाइजेशन से मिली थी। अच्छा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम जो छूट जा रहा है वो है आपका मोहनजोदड़ो। ठीक है, मोहनजोदड़ो से क्या मिला था?
ठीक है, मोहनजोदारो से क्या क्या मिला था? तो मोहनजोदड़ो को आप कहते हैं कि सिंधु सभ्यता का बाग, ठीक है, क्या कहा जाता है इसको? सिंधु सभ्यता का बाग कहा जाता है। किसको? मोहनजोदड़ो को। सिंधु सभ्यता का बाग किसे कहा जाता है? तो आपको कहा जाता है मोहनजोदारो को। ठीक, किसको कहा जाता है? मोहनजोदारो को। यहाँ से क्या क्या मिला था अगर आपसे पूछता है तो सबसे पहले आपको यहाँ से मिला था अन्नागार या फिर ग्रेनरी, ठीक है। ग्रेनरी क्या होता है? जिसमें हम अन्न यानी कि जिसमें हम ये ग्रेन्स वगैरह रखते हैं। ग्रेन्स मतलब जो जैसे चावल, गेहूं ये सब जो है रखते हैं। तो अन्नागार कहाँ मिला था? मोहनजोदड़ो मिला था। ये मोहनजोदड़ो ऐसी सिटीज़ थी जो कि बहुत ही ऊपर बसी हुई थी। अच्छा, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछता है कि जो ऊपर बनी सिटीज़ थी उनको क्या कहा जाता था? तो उनको कहा जाता था सीटाडेल। क्या कहा जाता था? सीटाडेल, ठीक है। सीटाडेल ऐसी कुछ सिटीज़ थी जो कि कुछ हाइट पे थी, यहाँ पे मतलब अगर मान लीजिए बाढ़ वगैरह भी आ जाए तो वहाँ पे जो है वहाँ तक पानी नहीं जाता था, ठीक है। तो कुछ ऊपर बनी सिटीज़ थी जो जिसको हम सीटाडेल कहते थे, जो कि कहाँ से मिली थी आपके मोहनजोदारो से, मतलब जो कि आपके इंडस वैली सिविलाइजेशन से मिली थी। तो उसमें से एक है आपका मोहनजोदारो, ठीक है। तो मोहनजोदारो से आपको सबसे पहले क्या मिला था? ग्रेनरी मिला था या फिर अन्नागार इसको कहते हैं हिंदी में अगर कहेंगे तो। और क्या मिला था आपको यहाँ से? सूती कपड़े मिले थे, कॉटन क्लोथ्स मिले थे, ठीक है। अन्नागार अन्नागार मिला था, सूती कपड़े मिले थे। और क्या मिला था? भगवान शिव की मूर्ति मिली थी, ठीक है, भगवान शिव की मूर्ति मिली थी, हरिहर मूर्ति जिसको हम कहते हैं। एक पुजारी की मूर्ति मिली थी, ठीक है। पुजारी की मूर्ति कहाँ से मिली थी? यहीं आपके मोहनजोदड़ो से मिली थी, ठीक है। पुजारी की मूर्ति या फिर आइडियल ऑफ आप कह सकते हैं, वर्शिपर कह सकते हैं, या फिर क्या कह सकते हैं, हाँ वर्शिपर ही कहेंगे, ठीक है। पुजारी की मूर्ति मैं लिख देता हूँ, ठीक है। पुजारी की मूर्ति कहाँ से मिली थी? तो मोहनजोदड़ो से मिली थी। और पुजारी की मूर्ति किस प्रकार से थी, अगर आपको आ, हमको मिल जाएगा अगर नेट पे तो मैं लगा दूंगा यहाँ पे। आ, हाथ ऐसे यहाँ से कटा हुआ था इस टाइप से, और ऐसे वस्त्र वगैरह लपेटे हुए थे, तो ऐसे मतलब मान लिया गया कि ये पुजारी की मूर्ति है, ठीक है। तो इतने सारी चीज़ें हैं मोहनजोदड़ो से मिली थी। ग्रेनरी मतलब अन्नागार, कॉटन क्लोथ सूती कपड़े, शिव की मूर्ति और पुजारी की मूर्ति, ठीक है। मोहनजोदड़ो को क्या कहते हैं? सिंधु का बाग कहते हैं। काली बग्गन से काली चूड़ियाँ, जोते हुए खेत, सजे हुए ईंटें और ऊँट की हड्डियाँ मिली थी। सुतका गेंडोर का मतलब ही होता है घोड़े की हड्डी, तो घोड़े की हड्डियाँ यहाँ से मिली थी। ओवल शेप ग्रेवयार्ड मिले थे। कुनैल से आपको बस एक चीज़ याद रखना है, सिल्वर क्राउन मिला था। हड़प्पा या फिर हरी यूपिया से क्या क्या मिला था? शंख का बैल मिला था, शंख से बना बैल, स्वास्तिक का चिन्ह मिला था, आर थर्टी सेवन कब्र मिला था और आइडियल ऑफ मदर गॉडेस यानी कि मातृदेवी की मूर्तियां भी मिली थी। कहाँ से? तो हड़प्पा से, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन पूछता है कि जौ के दाने कहाँ से मिले थे, चावल के। तो दोस्तों आपसे पूछता है कि जौ के दाने कहाँ से मिले थे, चावल के दाने कहाँ से मिले थे, गेहूं के दाने कहाँ से मिले थे, इस टाइप से क्वेश्चन पूछता है। तो इसका एक ट्रिक है, थोड़ा सा ये भी जो है फनी ही है आप कह सकते हैं, ठीक है। तो इसका ट्रिक क्या है आप ध्यान रखिएगा। जब जब गोरी चली, क्या है? जब गोरी चली, ठीक है, जब गोरी चली, जब गोली नहीं चली, जब गोरी चली, ठीक है, जब गोरी चली, ठीक। तो ये आइए देखते हैं क्या है ये जब गोरी चली। तो क्या हो गया, जब गोरी चली तो ज से हो गया जौ, ठीक है, जौ, ग से हो गया गेहूं, ग से हो गया गेहूं, ठीक है, च से हो गया चावल। तो आपसे पूछेगा जौ के दाने कहाँ से मिले थे, तो ब से क्या हो जाएगा, ब से हो जाएगा बनावली, ठीक है, ब से बनावली, ठीक है। तो जौ के दाने कहाँ से मिले थे, बनावली से मिले थे, कहाँ से, बनावली से, ठीक है। गेहूँ, गेहूँ के दाने कहाँ से मिले थे, र से क्या हो जाएगा, रंगपुर, ठीक है, क्या होगा, रंगपुर, ठीक है, रंगपुर से मिले थे गेहूं के दाने, ठीक है। चावल के दाने कहाँ से मिलेंगे दोस्तों, चावल के दाने मिलेंगे ल यानी कि लोथल से, ठीक है, लोथल से मिलेगा आपका चावल का दाना, ठीक है, लोथल से आपका क्या मिलेगा, चावल का दाना मिलेगा। अच्छा, चावल के दाने तो मिले कहाँ से, लोथल से, लेकिन चावल के दाने को अगर फटका जाएगा, फटका जाएगा या फिर ये कहा जाए कि वो जो मतलब चावल के दाने से वो हटाते हैं ना, क्या कहते हैं उसको, जो उसके जो भूसी होती है उसको हटाते हैं, तो वो एक प्रोसेस होता है ना, पंखा चलाते हैं उसके बाद ऐसे गिराया जाता है तो उड़ करके जाता है, ठीक है। तो ऐसे मान लीजिए कि यहाँ पे भी पंखा चला होगा तो जो चावल की भूसियाँ हैं वो उड़ करके कहाँ गई होंगी, यहाँ पे, मतलब ये रंगपुर में गई होंगी। इसके पास में हमारा रंगपुर है। ये हमारे ट्रिक के अनुसार से बता रहे हैं, मतलब ऐसा एक्चुअली में हुआ नहीं था, ट्रिक के अनुसार से याद करने के लिए बता रहे हैं। तो चावल की भूसियाँ उड़ करके कहाँ चली जाएंगी, रंगपुर में चली जाएंगी, ठीक है। तो आपसे पूछेगा कि चावल की भूसियाँ कहाँ से मिली थी, ठीक है, भूसियाँ कहाँ से मिली थी, चावल की भूसी कहाँ से मिली थी, ठीक है, भूसी, ठीक है। तो आपसे पूछेगा भूसियाँ कहाँ से मिली थी या फिर भूसी कहाँ से मिली थी, तो आपका आंसर हो जाएगा कहाँ, कहाँ से, रंगपुर से, ठीक है। तो जब गोरी चली, जौ के दाने कहाँ से मिले थे, बनावली से, गेहूं के दाने रंगपुर से, चावल के दाने लोथल से, ठीक है। इतने चीज़ें अगर आप लोग को क्लियर है दोस्तों, तो यहाँ पे जो है ये जो आपके ये सब पूछता है कि कौन चीज़ कहाँ से मिला था, क्या चीज़ें कहाँ से मिली थी, ये आपका समाप्त होता है। अब हम जो है इसमें कुछ एडिशनल जानकारी लेंगे, ठीक है। तो इतने क्वेश्चंस आपसे जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है जान लेना। तो सबसे पहले जान लीजिए सिंधु घाटी सभ्यता जो मतलब यहाँ पे जो घर बनाए गए थे वो बहुत ही अच्छे तरीके से जो है ग्रिड पद्धति पे बनाए गए थे, ठीक है। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो शहर मतलब जो घर थे वो किस किस पद्धति या फिर कह सकते हैं कि किस सिस्टम पे बनाए गए थे, तो ग्रिड सिस्टम पे बनाए गए थे। अब ग्रिड सिस्टम क्या है दोस्तों, ठीक है, ग्रिड सिस्टम क्या है, तो सिंधु घाटी की सभ्यता के जो रोड्स हुआ करते थे बहुत ही बिल्कुल ही सीधे हुआ करते थे। जैसे हमारे आजकल के रोड होते हैं ना, उसमें क्या होता है कि ज़बरदस्ती जो है टर्न डालते हैं लोग, ज़बरदस्ती टर्न रहता है। लेकिन ये सोचिए आज के हज़ारों लाखों साल पहले की सभ्यता, हज़ारों साल पहले की सभ्यता थी, बट फिर भी इसमें जो है टेक्निकलिटी कितनी यूज़ की गई थी कि जितने भी रोड थे सारे रोड एकदम सीधे सीधे थे। ठीक है, सारे रोड एकदम सीधे सीधे थे और एकदम मतलब जो रोड थे वो टर्निंग टर्न कैसे होते थे, तो 90 डिग्री पर टर्न होते थे। ठीक है, तो अब सोचिए किस टाइप की जो है यहाँ पे साइंस यूज़ किया गया होगा कि मतलब जो है आपको जो दूरी अगर इस समय पर्टिकुलर प्रेजेंट टाइम में जो दूरी आप जैसे यहाँ से लखनऊ जाना होता है तो 256 किलोमीटर, 260 किलोमीटर, 500 किलोमीटर होता है, और अगर उसी रोड को सीधा कर दिया जाए तो कितना होगा, दूरी तो आधी से भी कम हो जाएगी। ठीक है, तो इस टाइप की पद्धति या फिर इस टाइप का जो है आपका सिस्टम यूज़ किया गया था घरों को बनाने में। कौन सा सिस्टम, ग्रिड सिस्टम, नाम याद रख लीजिएगा। और इनके जो है इर्द गिर्द जो है ऐसे सीधे सीधे घर बनाए गए थे ग्रिड की तरह। ठीक है, और घरों के जो दरवाजे थे वो आगे की तरफ नहीं, रोड के साइड नहीं खुल करके कहाँ खुलते थे, पीछे के साइड खुला करते थे। कहाँ खुला करते थे, पीछे के साइड खुला करते थे। ये सारे क्वेश्चंस हैं एक एक, ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ऐसे मैं नहीं बता रहा हूँ। ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ग्रिड सिस्टम के अनुसार से बनाए गए थे। ठीक है, दरवाजे जो है पीछे की तरफ खुलते थे। उसके बाद ड्रेन्स जो है, जो है ड्रेन हर जगह हर घर में जो है नालियाँ थीं और नालियाँ जो है वेल कवर्ड थीं। ठीक है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट इसका जो है विशेषता था कि जो ड्रेन्स थे, जो नालियाँ थीं वो वेल कवर्ड थीं, नालियाँ जो है वो वेल कवर्ड, एकदम खूब बढ़िया से जो है वो कवर की गई थी। ठीक है, वेल कवर्ड नालियाँ थीं। ठीक है, तो ये सब जो है विशेषता थी सिंधु घाटी सभ्यता जो आज के हमारे दो हज़ार तीन हज़ार साल पहले की थी, चार हज़ार साल पहले की थी मिनिमम। तो आप जो है इस पे हमारे देश की सभ्यता थी तो इस पर आप गर्व तो कर ही सकते हैं। ठीक है, इस टाइप का जो है हमारे यहाँ कहा जा सकता है कि इस टाइप का हमारे यहाँ जो है साइंटिस्ट साइंटिफिक जो सोच थी वो पहले से ही हो रखी थी। ठीक है, अब आपसे क्वेश्चन पूछता है कि कौन सी भाषा बोलते थे, तो चूंकि जो है यहाँ से कुछ ऐसा नहीं है कि जो रिटर्न डॉक्यूमेंट प्राप्त भी हुए हैं उसको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, तो कौन सी भाषा बोलते थे एग्जैक्टली हम नहीं कह सकते हैं। लेकिन क्या हुआ कि कुछ केव्स में, कुछ आप कह सकते हैं कुछ केव्स में या फिर कुछ जो मतलब कुछ दीवालों पे, कुछ घरों के दीवालों पे या फिर कुछ जगहों पे ऐसे ऐसी चीज़ें प्राप्त हुई हैं जिस पे जो है कुछ डिज़ाइन वगैरह टाइप में आकृतियाँ बनी हुई हैं, कुछ फिगर वगैरह बने हुए हैं। तो यहाँ से अगर आपसे पूछता है कि किस टाइप की भाषा यूज़ किया करते थे, तो आप कह सकते हैं कि भाई अपने भाव को जो है वो फिगर के माध्यम से या फिर जो भी मतलब चित्र के माध्यम से दिखाते थे। तो लैंग्वेज अगर आपसे पूछता है तो आप लिख देंगे भाव चित्रात्मक, ठीक है, क्या, भाव चित्रात्मक, ठीक है, मतलब अपने जो भाव थे उसको चित्र के माध्यम से यानी कि फिगर के मतलब जरिए जो है वो दिखाते थे। अगर आपसे पूछता है सिंधु घाटी सभ्यता में भाषा कौन सी थी, तब तो आप लिखेंगे भाव चित्रात्मक, लेकिन वहीं पूछ देता है सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी थी, ठीक है। कभी कभार जब क्वेश्चन को फंसाता है तो पूछ देता है, हिंदी में इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ऐसे याद रख लीजिए, ठीक है। लैंग्वेज कौन सा था, भावचित्रात्मक। लिपि पूछेगा, ठीक है, लिपि क्या है, लिपि वो माध्यम है, लिपि किसी भाषा को लिखने का वो माध्यम है जिसमें कोई भाषा मतलब लिपि मतलब किसी भी भाषा को लिखने का तरीका या फिर आप कह सकते हैं पैराडिग्म जो है प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो लिपि कौन सी थी सिंधु घाटी सभ्यता की, तो लिपि थी आपकी, आप कह सकते हैं अननोन लिपि है, अभी तक इसका पता नहीं लगा है, ठीक है, अननोन लिपि है, ठीक है, लिपि का अभी तक कुछ पता नहीं लगा है, ठीक है। लेकिन आपसे पूछेगा कि सबसे ज़्यादा बार कौन सा जो है शब्द मिला था, ठीक है, जो ये जो चित्र बनाए गए हैं भाव चित्रात्मक, तो सबसे ज़्यादा बार कौन सा शब्द मिला है, किस टाइप के शब्द मिले हैं, तो ऐसे यू यू प्र, यू की आकृति जो है सबसे ज़्यादा बार अभी तक मिली है, ठीक है। जो भी यहाँ से राइटिंग्स मिले हैं उसमें ये यू शेप्ड की आकृति सबसे ज़्यादा बार, ठीक है, मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम सबसे ज़्यादा बार आपकी यू शेप्ड की आकृति, कुछ इस टाइप की आकृति जो है सबसे ज़्यादा बार मिली है, तो इसको भी आप ध्यान रख लीजिएगा। ये सारे क्वेश्चंस आपके एन सी ई आर टी के हैं और इसको आप ध्यान रखिएगा। पूछेगा कि गॉड कौन से थे, सिंधु घाटी सभ्यता के गॉड कौन से थे, तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता में एक मूर्ति प्राप्त हुई थी, या फिर एक कहा जाए कि एक मूर्ति कह सकते हैं, ठीक है, एक फिगर टाइप में प्राप्त हुआ था, जिसमें क्या हुआ कि एक इंसान बैठा हुआ था और उसके चारों तरफ कुछ जानवर लोग थे, कुछ जानवर थे। तो वहाँ से अनुमान लगाया गया या तो ये जो है जानवर के ऊपर इसका बहुत अच्छा कंट्रोल है, या तो ये जो है इसका मित्र है, या फिर इसको मतलब इस किस किसी ना किसी तरीके से इस जानवर के ऊपर ये जानवर को कंट्रोल कर रहा है, ठीक है। तो वहाँ से पता लगा कि ये जो मूर्ति है वो किसकी है, मतलब उसका ऐसे नाम दे दिया गया कि भाई कंट्रोल कर रहा है, कंट्रोल करने वाला क्या कहलाता है, पति कहलाता है, ठीक है। और किसको कंट्रोल कर रहा है, तो जानवरों को, एनिमल्स को, पशुओं को, ठीक है। तो उसका नाम दे दिया गया पशु और पति, मतलब पशुओं को कंट्रोल करने वाला कौन है, पशुपति, ठीक है, पशुपति। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आपके ऑप्शन में रहेगा शिव, भगवान शंकर, तो आंसर गलत हो जाएगा, शिव मत मार करके आ जाइएगा, ठीक है। शिव नहीं लगाना है, शिव बाद में पता लगा था, पहले पशुपति नाम दिया गया था, बाद में जब है आपके है मूर्ति निकली थी भगवान शंकर की, तब कह दिया गया था कि भाई नहीं, ये तो पशुपतिनाथ जो है वो और कोई नहीं, ये बल्कि शंकर भगवान की ही मूर्ति है, ठीक है। जो आपके मोहनजोदड़ो से जब आपकी शंकर भगवान की मूर्ति मिली थी तब पता लगा कि नहीं नहीं, ये तो जो है पशुपति जो है वो और किसी का नहीं, ये शंकर भगवान का ही अवतार है, तो ये बाद में पता लगा था, ठीक है।
अब बात करें अगर कि गॉडेस या फिर आपके जो मतलब जो मेन जो देवी हैं वो कौन सी थी, तो मेन देवी की बात करेंगे तो एक मूर्ति मिली थी जिसके पेट में से एक, कहा जाए कि एक औरत की मूर्ति थी जिसके पेट में से वो आ, मतलब पेड़ टाइप में निकल रहा था, फसल निकल रही थी। तो मान लिया गया कि फसल निकल रही है तो ये जो है ये खाना वगैरह हमको देंगी और ये क्या है, मातृ है, मतलब मातृभूमि है। तो मान लिया गया, उनका नाम दे दिया गया कि मातृदेवी, ठीक है। क्या नाम दिया गया, मातृदेवी या फिर मदर गॉडेस, ठीक है, मातृ मातृदेवी लिख देते हैं, ठीक है। जो है देवी कौन सी थी, तो मातृदेवी या फिर मदर गॉडेस, ठीक है, मदर गॉडेस याद रखिएगा, ठीक है, मदर गॉडेस। गॉड में पूछेगा पशुपतिनाथ, एनिमल पूछेगा तो सबसे पहले सबसे पहले पालतू बनाया गया कौन सा एनिमल था, तो सबसे पहले पालतू बनाया गया था कुत्ते को, ठीक है, सबसे पहले जो है कुत्ते को पालतू बनाया गया था, डॉग को, ठीक है। सोसाइटी कैसी थी, अब खाने के लिए कौन देगा, मान लीजिए खाने के लिए दे रही हैं कौन, माता या फिर मदर, तो सोसाइटी हमारी कैसी होगी, जो मदर या फिर लेडीज़ पे डिपेंड करेगी, यानी कि जो हमारी जो सोसाइटी थी वो मदर्स के अकॉर्डिंग चलेगी, तो यानी कि वुमेंस डोमिनेटेड कह सकते हैं आप, ठीक है, वुमेंस डोमिनेटेड सोसाइटी थी या फिर मदर्स डोमिनेटेड कह सकते हैं या फिर मातृसत्तात्मक कह सकते हैं, ठीक है, मातृसत्तात्मक कहना ज़्यादा अच्छा होगा, मातृ सत्तात्मक, ठीक है, जो भी हो स्पेलिंग क्षमा कीजिएगा ज़रा, लिखने नहीं आता है हमें हिंदी का, ठीक है। मातृसत्तात्मक सोसाइटी थी, यानी कि ह्यूमन डोमिनेटेड जो मदर जो औरतें होती हैं उनके डोमिनेटेड में, डोमिनेशंस में चलता था, ठीक है। अब यूटेंसिल्स की बात करते हैं दोस्तों, बर्तन की, तो बर्तन यहाँ से दो प्रकार के मिले हैं, दो रंग के बर्तन मिले हैं। पूछता है कि किस किस रंग के बर्तन प्राप्त हुए हैं, तो दो रंग के बर्तन प्राप्त हुए हैं, लाल कलर के और काले कलर के, ठीक है, लाल कलर के, रेड कलर के और ब्लैक कलर के, ठीक है। ब्लैक कलर के बर्तनों में जो है क्या पकाएंगे, खाना पकाएंगे, ठीक है। ब्लैक कलर के बर्तनों में खाना पकाया करते थे क्योंकि ब्लैक कलर जो होता है वो हीट का बहुत ही अच्छा अब्जॉर्बेंट होता है, बहुत ही अच्छा हीट को अब्जॉर्ब करता है, ठीक है। तो ब्लैक कलर के बर्तनों में ये खाना पकाया करते थे और रेड कलर के बर्तन पाए गए थे, ठीक है। सिक्कों का पूछेगा कि कॉइन्स किस टाइप की पाई गई थी, तो जो यहाँ से जो कॉइन पाई गई थी वो टैल्क से बनी हुई थी। टैल्क को हम हिंदी में सेलगड़ी कहते हैं, ठीक है। टैल्क यही वही टैल्क है जिसका आप पाउडर लगाया करते हैं, टैल्कम पाउडर जिससे बना हुआ है, ठीक है। तो टेल्क के या फिर सेलगड़ी के सिक्के बने हुए थे, ठीक है। तो coins are made up of, अच्छा अच्छा रहेगा बोलना, ठीक है, coins are made up of talc, ऐसे आप कह दीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। Made of talc, made up of talc, ठीक है, coins are made up of talc, ठीक है। अब बात करते हैं इंटरटेनमेंट के लिए क्या यूज़ किया करते थे। इंटरटेनमेंट के लिए यूज़ किया करते थे हंटिंग का, ठीक है।
हंटिंग का यूज़ किया करते थे, ठीक है। क्या किया करते थे? शिकार किया करते थे, इंटरटेनमेंट के लिए शिकार किया करते थे, गाने वगैरह गाया करते थे, क्योंकि डांस करते हुए जो है मूर्तियाँ मिली थी, सिंगिंग, डांसिंग, ये सब इनके इंटरटेनमेंट के ज़रिए थे, ठीक है। नाचते हुए नर्तकी की मूर्तियाँ मिली हैं, ठीक है। आपसे ये भी पूछता है कि नर्तकी की या फिर डांसिंग गर्ल की मूर्ति कहाँ से मिली है, तो वो भी आपकी जो है आपकी मोहनजोदड़ो से ही मिली है, ठीक है। डांसिंग गर्ल या फिर नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली है, तो मोहनजोदड़ो से ही मिली है। उस टाइम मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि उसके लिए मैं आपको ट्रिक दूंगा, ट्रिक मैं आपको बता दूंगा, छूटेगा कोई चीज़ नहीं, घबराइए नहीं, छूटेगा कोई चीज़ नहीं, सारी चीज़ों को बताएंगे जहाँ तक मतलब जितना है, ठीक है। इसके बाद एक ट्रिक मैं बताऊँगा, उसमें आपको सारी चीज़ें जो भी मतलब है वो मतलब जो भी छूटा होगा वो बता देंगे, ठीक है। ईंटें या फिर ब्रिक्स कैसे पाए गए, तो ब्रिक्स जो है पक्के ईंटें पाए गए, ठीक है, पक्के पके हुए ईंटें जो है पाए गए, जो बहुत ही हाई टेम्परेचर पे पकाए गए थे। और उनकी उसके जो लेंथ ब्रेड्थ और हाइट का जो रेशियो था वो था आपके four is to two is to one, ठीक है। L is to B is to H is equal to four is to three two is to one आपका था, ठीक है। और ब्रिक्स कैसे थे? पक्के हुए ईंटें थे, पक्के। अब आपसे पूछेगा कि क्रॉप्स या फिर कौन कौन से फसल उगाया करते थे, तो कुल मिला के चौदह प्रकार के फसल उगाया करते थे, ऐसी जो है साक्ष्य मिले हैं। कुल मिला के चौदह टाइप के फसल उगाया करते थे, जिसमें से आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जौ इम्पॉर्टेंट है आपके लिए, जौ मैंने ऑलरेडी बता दिया, ठीक है। उसके बाद क्या क्या बताए थे, हरा मीकी सी बताए थे ना, तो आपका जौ इम्पॉर्टेंट है, गेहूं इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, गेहूं इम्पॉर्टेंट है, जौ इम्पॉर्टेंट है और चावल इम्पॉर्टेंट है, गेहूं, जौ, चावल और एक और कपास बहुत इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। आपसे पूछता है कि सबसे पहले कपास या फिर सबसे पहले जो कॉटन है, कॉटन उगाने का श्रेय किस देश को जाता है, कौन से सभ्यता को जाता है, तो सबसे पहले कपास उगाने का जो श्रेय मिलता है वो और कहीं से नहीं मिलता है दोस्तों, यहीं सिंधु घाटी सभ्यता से मिलता है। इसलिए ये कपास जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है इस सिंधु घाटी सभ्यता से, क्योंकि सबसे पहले जो कपास उगाने का जो श्रेय मिलता है वो कहाँ से मिलता है, इंडस वैली सिविलाइजेशन से या फिर सिंधु घाटी सभ्यता से, ठीक है। बात कर लेते हैं ऑक्यूपेशन या फिर इनकी ऑक्यूपेशन क्या था। तो ऑक्यूपेशन में जो है आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी है, ये थोड़ा सा जो है आपका विवादित क्वेश्चन है, ठीक है। कुछ इतिहासकार का अलग मानना है, कुछ इतिहासकार का अलग मानना है। कुछ लोग मानते हैं कि इनका ऑक्यूपेशन सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का जो ऑक्यूपेशन, जो मेन ऑक्यूपेशन था वो था एग्रीकल्चर या फिर कृषि, ठीक है। कुछ लोग एग्रीकल्चर को मानते हैं और कुछ लोग मानते हैं आपके ट्रेड को, ठीक है। ट्रेड या फिर व्यापार को कुछ लोग मानते हैं और कुछ लोग एग्री कल्चर को मानते हैं। तो जो भी ऑप्शन में आपके होगा उसी हिसाब से आपको आंसर कर देना है, ठीक है। एग्रीकल्चर क्यों होता है? क्योंकि यहाँ से जो है कई सारे जो है आप देखते हैं जोते हुए खेत मिल रहे हैं, फिर गेहूँ गेहूँ चावल जौ कपास ये सब मिल रहा है, ठीक है। लेकिन वही बात क्या है, ट्रेड क्यों है? तो ट्रेड इसलिए है क्योंकि जो कपास यहाँ पे मिले हैं, ठीक है, जो कपास यहाँ पे मिले हैं वही कपास आपके आ, क्या कहा जाता है, जो आपका मेसोपोटामिया सभ्यता थी, मेसोपोटामिया सभ्यता में भी वही कपास मिले हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये अनुमान लगाया गया कि जो यहीं पे खाली भर उगा हुआ है, मतलब उगने के साक्ष्य खाली भर यहीं पे मिले हैं सिंधु घाटी सभ्यता में, लेकिन और भी जितने सभ्यताएं थीं उसमें भी जो है ये कपास जो है, जो यहीं के कपास सेम यहीं के कपास वहाँ पे मिले। तो ये अनुमान लगाया गया कि हो ना हो कि ये जो चारों सभ्यताएं थीं ये सब आपस में क्या किया करती थीं, पहले व्यापार किया करती थीं, ठीक है, ट्रेड किया करती थीं। इसलिए मान लिया गया कि इनके जो ऑक्यूपेशन था वो कहीं ना कहीं ट्रेडिंग या फिर ट्रेड करना भी इनका ऑक्यूपेशन था। तो ये एक विवादित प्रश्न है जिसके दो आंसर बनते हैं। अब आपसे पूछेगा कि सबसे बड़ी बिल्डिंग, सबसे बड़ी आ, सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग, सबसे बड़ी बिल्डिंग कौन सी थी? तो इसमें जो है, इसमें भी आपका दो आंसर होता है, या तो अन्नागार, बिगेस्ट बिल्डिंग आपका है अन्नागार, ठीक है, ग्रेनरी, ठीक है, सबसे बड़ी बिल्डिंग कौन सी है? ग्रेनरी है, ठीक है, ग्रेनरी, ठीक है, ग्रेनरी। और कहीं कहीं आता है वृहत स्नानागार करके, ठीक है, मतलब ग्रेट बाथ भी आता है, ठीक है, ग्रेट बाथ भी आता है, ठीक है, ग्रेट बाथ आता है तो ग्रेट बाथ या फिर ग्रेनरी, ठीक है। पोर्ट कौन सा है? एक ही है, लोथल, ठीक है। तो इतनी चीज़ें, इतने सारे फैक्ट्स आपको याद कर लेने हैं सिंधु घाटी सभ्यता से। लैंग्वेज कौन से यूज़ करते थे? भावचित्रात्मक कौन से मेन गॉड थे? पशुपतिनाथ, उसके बाद गॉडेस तो मातृदेवी या फिर मदर गॉडेस, एनिमल कुत्ता सबसे पहले पालतू बनाया गया था। ये क्वेश्चन इस टाइप से पूछता है कि सबसे पहले जो है पालतू बनाया गया जानवर कौन सा था, तो ऑप्शन में रहेगा कुत्ता और कुत्ता मार देना। सोसाइटी कैसी थी? मातृ सत्रात्मक थी, यानी कि जो मतलब मतलब घर में जो औरतें थीं उनके अनुसार से चलती थी। बर्तन या फिर यूटेंसिल्स दो प्रकार के मिले हैं, रेड बर्तन और ब्लैक बर्तन, ठीक है। क्वाइंस कैसे किसके बने हुए हैं? टेल के बने हुए हैं, टेल यानी कि सेल घड़ी जो टेलकम पाउडर यूज़ करते हैं। इंटरटेनमेंट के लिए हंटिंग, सिंगिंग, डांसिंग ये सब किया करते थे, क्योंकि नर्तकी की मूर्तियां प्राप्त हुई हैं मोहनजोदड़ो से और कई सारी चीज़ें प्राप्त हुई हैं, ठीक है। ब्रिक्स या फिर ईंटें जो है पक्के ईंटें थे। लेंथ ब्रेड्थ हाइट का ratio two is to four is to four is to two is to one था, ठीक है। क्रॉप्स या फिर जो आपके फसल थी वो लगभग चौदह टाइप की फसल पाई गई है, जिसमें से आपको चार याद कर लेने हैं, जौ, गेहूँ, चावल और कपास इंपॉर्टेंट है, ठीक। ऑक्यूपेशन में दो चीज़ें हैं, एग्रीकल्चर, ट्रेड क्या हो, क्यों, कैसे, क्या है बता दिया, ठीक है। बिगेस्ट बिल्डिंग ग्रेनरी या फिर ग्रेट बाथ। पोर्ट कौन सा है? लोथल है, ठीक है। अब अगर इतनी बातें क्लियर हैं तो एक चीज़ अब आखिरी में मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, जिससे जो है आपके जो और चीज़ें जो पूछता है कि क्या चीज़ कहाँ से पाया गया, वो सब चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। वो ट्रिक है, मतलब पहले भी कुछ चीज़ों को बता दिए हैं और अब जो है वो ट्रिक बता देंगे तो आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी और एक जगह आपको मिल जाएंगी, ठीक है। ट्रिक थोड़ा सा अजीब है, थोड़ा सा याद करने में आपको टाइम लगेगा, लेकिन ये है कि दो चार दस बार अगर आप मेरे साथ बोल देते हैं तो आपको याद हो जाएगा पक्का, ठीक है। क्या ट्रिक है? तो ट्रिक है कम आलू मोहे, बोलिए हमारे साथ, ठीक है। क्या ट्रिक है? कम आलू मोहे, कम आलू मोहे आम काम पाम साम, ठीक है। कम आलू मोहे आम साम पाम साम, ठीक है। कम आलू मोहे आम साम पाम साम, क्या है? अजीब अजीब ट्रिक मैं आपको आज दे रहा हूँ, ठीक है। तो इसका ट्रिक है कम आलू या फिर आल, जो भी आप कह लीजिए, कम आलू मोहे, ठीक है, कम आलू मोहे आम आम साम पाम साम, क्या है? कम आलू मोहे आम साम पाम साम, ठीक है। थोड़ा सा अजीब टाइप का ट्रिक है, कम आलू मोहे आम साम पाम साम, ठीक है। इसको आपको याद रखना है, ठीक है। अब सब एक एक चीज़ देखते हैं। क से क्या है, तो लिखते चल रहे हैं यहाँ से। कांसे की नर्तकी, ठीक है, कांसे या फिर ब्रॉन्ज की, कांसे की नर्तकी यानी कि नाचते हुए डांसिंग गर्ल, या फिर ये कह सकते हैं कि dancing girl made up of bronze, ठीक है, नर्तकी, ठीक है। दूसरे नंबर पे है आ से हो जाएगा आपका अग्निवेदियाँ, मतलब जिसमें यज्ञ यज्ञ किया जाता है, ठीक है, अग्निवेदियाँ। अग्निवेदियाँ कहाँ से मिली हैं? कांसे की नर्तकी कहाँ से मिली है? अग्निवेदियाँ कहाँ से मिली हैं? तीसरे नंबर पे है म, म से आपका हो जाएगा मातृदेवी की मूर्तियाँ, ठीक है। क्या हो जाएगा? मातृदेवी की मूर्तियाँ, मातृदेवी की मूर्ति, ठीक है, मातृदेवी की मूर्ति कहाँ से मिली है, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो कम आलू मोहे आम साम पाम साम, ठीक है। क से हो गया कांसे की नर्तकी, अग्निवेदियाँ, मातृदेवी की मूर्ति। उसके बाद अब जो आ, आता है वो है स। से आपका हो जाएगा अ से हो जाएगा अन्नागार, ठीक है, अ से हो जाएगा अन्नागार या फिर ग्रेनरी, ठीक है, अन्नागार, इसको हम ग्रेनरी कहेंगे, ठीक है, ग्रेनरी। उसके बाद पाँचवें नंबर पे है आपका स, स से आपका हो जाएगा शिव की मूर्ति, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे उल्टा हो गया है, इस स को आप कैपिटल स कर लीजिए क्योंकि शिव की मूर्ति है, और इस स को आप ये वाला स कर लीजिए, ठीक है। हालांकि वो भी रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है आपको, इसको नीचे कर दीजिएगा, उसको ऊपर कर दीजिएगा, ठीक है। शिव की मूर्ति, ठीक है, शिव की मूर्ति कहाँ से मिली। उसके बाद छठे नंबर पे है प, प से क्या हो जाएगा? पुजारी की मूर्ति, ठीक है, पुजारी की मूर्ति।
पुजारी की मूर्ति, ठीक है। और आखिरी है आपका सातवें नंबर पे, वो है सूती कपड़े कहाँ से मिले, सूती कपड़े, ठीक है, सूती कपड़े। और उसी स से सौ दो बार है, ऐसे कर लीजिए, सौ स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। तो सौ दो बार है, उसी सौ से हो जाएगा आपका स्नानागार, ठीक है, या फिर ग्रेट बाथ आप कहते हैं, स्नानागार, ठीक है, या फिर इसी को हम कहते हैं ग्रेट बाथ, ठीक है। स्नानागार को ग्रेट बाथ कहते हैं। बाकी अग्निवेदियाँ जो अग्निकुंड होता है उसको कहा जाता है, ठीक है। तो अब जो है जहाँ पे भी म है, म से हो जाएगा आपका मोहनजोदारो, ठीक है, मोहन जोदारो, ठीक है, मोहन जोदारो, ठीक है। जहाँ पे भी ल है वो हो जाएगा आपका लोथल, क्या हो जाएगा, लोथल हो जाएगा, ठीक है। और ह से हो जाएगा हड़प्पा, ह से आपका हो जाएगा हड़प्पा, ठीक है। और जहाँ जहाँ म है वो सब मोहनजोदड़ो, ठीक है। तो अब यहाँ से आपको क्या सीख गए आप, अगर आपसे पूछता है कि कांसे की मूर्ति या फिर कांसे की नर्तकी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई थी, तो कहाँ से प्राप्त हुई थी, मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई थी। कम आलू मोहे आम साम पाम साम, ठीक है, इसी को आपको याद रख लेना है, कम आलू मोहे आम साम पाम साम, ठीक है। चार बार पांच बार बोलिए, कम आलू मोहे आम साम पाम साम, ठीक है, तो आपको याद हो जाएगा। तो कांस की, कांसे की नर्तकी, नर्तकी मतलब डांसिंग गर्ल, ठीक है, नर्तकी मतलब डांसिंग गर्ल आप कह सकते हैं, डांसिंग गर्ल, ठीक है। यहाँ पे दो क्वेश्चन के आंसर हैं कि नर्तकी की जो मूर्ति प्राप्त हुई थी कांसे की, मतलब जो नर्तकी या फिर डांसिंग गर्ल की मूर्ति प्राप्त हुई थी वो किस चीज़ की बनी हुई थी, तो कांसे की या फिर ब्रॉन्ज की बनी हुई थी, ठीक है, ब्रॉन्ज की बनी हुई थी, ठीक है, इसीलिए इसको ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी कहते हैं, ठीक है। तो कांसे की नर्तकी की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई थी, तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई थी। अ से अग्निवेदियाँ यानी कि अग्निकुंड जिसमें हम हवन करते हैं वो कहाँ से मिला था, लोथल से मिला था, ठीक है। मातृ देवी की मूर्ति कहाँ से मिली थी, हड़प्पा से मिली थी, मोहे, ठीक है। आम, आम से हो जाएगा आपका अन्नागार, अन्नागार कहाँ से मिला था, मोहनजोदड़ो से। स से हो जाएगा आपका शिव की मूर्ति, शिव की मूर्ति भी कहाँ से मिली थी, म, म यानी कि मोहनजोदड़ो से, ठीक है। प से हो जाएगा आपका पुजारी की मूर्ति, वो भी मोहनजोदड़ो से। और शाम, शाम मतलब सूती कपड़े, वो भी आपके कहाँ से, मोहनजोदड़ो से। और सह से ही स्नानागार भी होगा, जो भी आप, जो, जो भी आपके कहाँ से मिला था, ग्रेट बाथ या फिर स्नानागार भी मोहनजोदड़ो से, ठीक है। तो कम आलू मोहे आम साम पाम साम, इसको आप याद रख लीजिए, ठीक है। तो बस दोस्तों यहाँ तक के क्वेश्चन, इतने ही क्वेश्चन आपके बन सकते हैं सिंधु घाटी सभ्यता से। अच्छा, एक और जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपसे ये पूछेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है क्यों विलुप्त हो गई, कैसे जो है इतनी बड़ी सभ्यता आखिर में विलुप्त हो गई। तो देखिए किसी भी चीज़ के जो है पीछे दो कारण है, ठीक है।
दो किसी भी चीज़ को हटाने के लिए दो कौन कौन सी थ्योरी, एक है डार्विन की थ्योरी और एक है लैमार्क की थ्योरी, ठीक है। इन दो थ्योरीज को मानते हैं, इन्हीं दो थ्योरीज के ऊपर हम बात करते हैं, ठीक। तो अगर हम डार्विन की थ्योरी की बात किया जाए तो डार्विन की थ्योरी आपकी टोटल और टोटल बेस्ड थी। डार्विन की थ्योरी टोटल और टोटल आपके प्रकृति पे बेस्ड थी, मतलब जो नेचर चाहेगा वही होगा, ठीक है। तो मतलब डार्विन की थ्योरी ये कहती थी कि जैसे आप एक छोटे से एग्जांपल से समझिए, डार्विन और लैमार्क की थ्योरी थी, हालांकि बायो का पार्ट है बट बता देते हैं, काम तो आएगा ही, ठीक है। लैमार्क के जो बुक था पूछेगा, चलिए बताते हैं डिटेल में, ठीक है। लैमार्क की थ्योरी, ये Lamarck L A E M A R K, ठीक है, और डार्विन की थ्योरी, ठीक है। ये दो थ्योरीज थी, एक थे लैमार्क की थ्योरी और एक था डार्विन की थ्योरी, ठीक है। लैमार्क की थ्योरी का नाम था फिलोसफिक जूलॉजिकल, ठीक है, और डार्विन की बुक का नाम था ओरिजिन ऑफ स्पेसीज, ठीक है, ओरिजिन ऑफ स्पेसीज, ठीक है, या फिर ओरिजिन ऑफ स्पेसीज कहिए या फिर आप कह लीजिए नेचुरल सिलेक्शन थ्योरी, ठीक है। ओरिजिन ऑफ स्पेसीज या फिर इन्हीं के थ्योरी का नाम था नेचुरल सिलेक्शन थ्योरी। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, ठीक है, कि इनके बुक का क्या नाम था, ठीक है। तो लैमार्क की बुक का नाम था फिलोसफिक जियोलॉजिकल और डार्विन के बुक का नाम था ओरिजिन ऑफ स्पेसीज या फिर natural selection natural selection theory आप कहिए, जिसमें कि नेचुरल सिलेक्शन थ्योरी दिए थे ये, ठीक है। तो बात करें कि लैमार्क के बुक का नाम था फिलोसफिक जूलॉजिकल और डार्विन के बुक का नाम था आपके क्या, नेचर ओरिजिन ऑफ स्पीसीज या फिर नेचुरल सिलेक्शन थ्योरी। तो दोस्तों लैमार्क की जो थ्योरी थी वो टोटल और टोटल बेस्ड थी कि भाई जो इंसान चाहते हैं, इंसान जैसा कर रहा है, जिस चीज़ का यूज़ करेगा वो चीज़ बढ़ेगा, जिस चीज़ का यूज़ घटा देगा वो चीज़ कम हो जाएगा। मतलब अपने कर्म पे बेस्ड था कि भाई अपना जो करेगा इंसान वही होगा। तो और वहीं अगर डार्विन की थ्योरी की बात किया जाए तो डार्विन की थ्योरी ये कहती थी कि नहीं नहीं, जो प्रकृति चाहेगी, जो नेचर चाहेगा वही होगा। नेचुरल नेचर के ऊपर डिपेंड करता था डार्विन की थ्योरी और मतलब इंसानों पर डिपेंड करता था लैमार्क की थ्योरी। डार्विन की थ्योरी आपकी ये कहती थी कि जैसे मान लीजिए अगर एक एग्जांपल से समझना हो छोटे से, तो जैसे मान लीजिए जिराफ के एग्जांपल से समझा जाता है, ठीक है। तो कहा जाता था इनके लैमार्क के अनुसार क्या था कि भाई पहले जो है पेड़ छोटा हुआ करते थे और जिराफ के जो गर्दन थे वो छोटे हुआ करते थे। तो पहले जिराफ क्या करता था कि छोटे-छोटे पेड़ों को मतलब खाता था और उसका पेट भर जाता था। धीरे-धीरे क्या हुआ कि पेड़ जो है बड़े होते गए, तो जो जिराफ था वो अपना गर्दन जो है उठाने लगा, ठीक है, जिराफ अपना गर्दन उठाने लगा और एक समय आया कि जो पेड़ जब बहुत बड़े हो गए तो जिराफ अपना गर्दन खूब ऊंचा उठाने लगा और ऊंचा उठाते से क्या हो गया कि जिराफ का जो गर्दन था वो खूब ऊंचा, खूब लंबा हो गया, ठीक है। मतलब इंसान जिस भी अंग का, जिस भी पार्ट का यूज़ करेगा वो बढ़ता जाएगा, जिसको रोक देगा जिसका यूज़, उसका यूज़ जो है वो अंग जो है धीरे धीरे क्या हो जाएगा, विलुप्त हो जाएगा, ठीक है। जैसे वो आप जिम वगैरह में जाते हैं तो जिम में जो है वेरियस आप कह सकते हैं इक्विपमेंट्स होते हैं, जैसे बाइसेप के लिए अलग, ट्राइसेप के लिए अलग, जो किया जाएगा वही चीज़ बढ़ेगा और जिसको रोक दिया जाएगा वो रुक जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही जो है कुछ इनकी थ्योरी थी लैमार्क की भाई कि जिस चीज़ को यूज़ करेगा वो चीज़ चढ़ेगा और जो चीज़ को वो मतलब यूज़ घटा देगा वो कम हो जाएगा। उन्हीं का थोड़ा सा उल्टा था ये डार्विन की थ्योरी। डार्विन की थ्योरी ने कहा कि नहीं नहीं, दो टाइप के जिराफ हुआ करते थे, ठीक है, दो टाइप के जिराफ हुआ करते थे, एक जिसका मुख लंबा था और एक जिसका मुँह जो है जो छोटा था, ठीक है। तो अब कैसे जो है विलुप्त हो गए छोटे मुंह वाले, तो कहा कि जो है प्रकृति ने चाहा कि भाई ये विलुप्त हो जाए और प्रकृति ने चाहा कि ये रहे, ठीक है, इसलिए ऐसा हुआ। क्यों? क्योंकि पहले पेड़ जो है छोटे हुआ करते थे तो ये भी ज़िंदा रह जाता था। फिर प्रकृति ने क्या किया कि पेड़ों को साइज जो है बड़ा कर दिया, तो छोटे वाले जो है उसको खा ही नहीं पाए, सिर्फ बड़े वालों को मिला और बड़े वालों जो है जो लंबे वाले थे वो ज़िंदा रह गए और छोटे वाले नहीं खा पाए, पेट नहीं भरा और ये समाप्त हो गए। तो टोटल और टोटल नेचुरल बात पर डिपेंड करता है इनकी थ्योरी, और लैमार्क की थ्योरी टोटल और टोटल आपके कर्म के अनुसार पर डिपेंड करता है, ठीक है। हालांकि मैंने आपको यहाँ पे ये चीज़ क्यों बताया, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता के समाप्त होने का कुछ अभी सही से पता नहीं है, तो इन्हीं थ्योरीज के अनुसार पे हम बात करते हैं अगर, तो या तो कारण माना जाता है कि या तो आर्यों का आक्रमण, आर्य इसके बाद जो है वैदिक सम, आपका वैदिक काल आएगा, तो या तो आर्यों के आक्रमण से सारी विलुप्त हो गई, या तो भाई भगवान प्रकृति चाही और कोई महामारी वगैरह आ गई, एपिडेमिक वगैरह आ गया, या फिर कोई कहा जाए कि महामारी आ गया और सब कुछ जो है विलुप्त होते चला गया। तो यही दो थ्योरीज हैं कि प्रकृति ने हो सकता है चाहो हो या फिर कोई आदमी जो है इनके ऊपर अटैक किया हो, इनका धीरे धीरे क्या कहा जाता है, इनका धीरे धीरे प्रभाव कम हो गया हो और अटैक किया गया हो और ये ख़त्म हो गया हो, ठीक है। अब आर्यंस की क्यों आर्यंस माना गया कि भाई आर्यन के अटैक से क्यों ख़त्म हुआ, तो चूँकि आर्यन के पास जो है, अब आप जो मैं आपको पढ़ाऊँगा वैदिक कल्चर, तो उसमें बहुत ही डिटेल में बताएंगे कि मतलब वैदिक कल्चर हम आपको बहुत डिटेल में पढ़ाने वाले हैं, तो आप मतलब अच्छे से जो है उसके लिए प्रिपेयर रहिएगा, ठीक है। एक आध घंटे की वीडियो वो भी होगी, एक घंटे से कम की नहीं होगी, क्योंकि उसमें पूरा मैं आपको हिंदू धर्म के बारे में बहुत ही अच्छे से समझाऊँगा, ठीक है। तो वो आपको समझ में आ जाएगा आसानी के साथ। तो जैसे आप पढ़ेंगे कि आर्यंस जो है सबसे पहले आयरन या फिर लोहे की खोज किए थे। अब उनके पास लोहे वगैरह की तलवारें थी तो इनको सब मार दिए, ये लोग ख़त्म हो गए, ये भी माना जा सकता है, या फिर किसी भी तरह से मतलब ख़त्म तो हो गया, ठीक है। तो बस दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक, और हमारा जो है सिंधु घाटी सभ्यता आज पूरी तरह से समाप्त हो गया। अगले वीडियो में हम जो है पढ़ेंगे वैदिक कल्चर के बारे में, जिसमें कि वैदिक कल्चर की तरह नहीं, हम इसको आपको हिंदू धर्म की तरह समझाएंगे और सबके लिए देखना उसको जो है इंपॉर्टेंट है, सबको देखना चाहिए, ठीक है। वो शेयर करने वाला वीडियोज़ होगा, किसी भी आप मतलब बूढ़े बुजुर्ग किसी को भी शेयर कर सकते हैं, उसमें आपको ज़रूर ज्ञान मिलेगा अपने हिंदू कल्चर के बारे में, अपने सनातन धर्म जो है क्यों सनातन धर्म कहते हैं, इसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए। धन्यवाद।